नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत ही अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। स्टार्ट कर दें? हाँ जी कर दीजिए। The most important chapter that we are going to discuss. इस चैप्टर में हमें क्या सिखाया जाता है? सप्लायर ने अपना सब इनवॉइस यहाँ से इशू कर दिया है और जो रेसिपिएंट आदमी है वो इसका आईटीसी किताबों में बुक कर लेता है। इस चैप्टर के अंदर हम सिर्फ आईटीसी को बुक करने वाली बातें करके चलेंगे। आईटीसी को यूज कैसे करना होता है ये सिखाया जाता है आपको अलग चैप्टर में, उसका नाम है मैनर ऑफ पेमेंट, और वहां पर सेक्शन नंबर 49 अपना आता है। उसके मुताबिक हम देखते हैं कि आईटीसी को यूज कैसे करना होता है। आईटीसी से जुड़े हुए जो सेक्शंस हैं बुकिंग को लेकर, बेसिकली 16, 17, 18 तीन सेक्शन ये हो गए और 19, 20, 21। CA Final लेवल पर तो 6 के 6 सेक्शंस आते हैं सिलेबस में, लेकिन CA इंटरमीडिएट लेवल पर सिर्फ तीन ही सेक्शंस काम में आते हैं, 16, 17 और 18। आइए हम यहां पर देखते हैं कि सेक्शन नंबर 16 के मुताबिक आईटीसी को जब बुक करना होता है तो क्या-क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं। यहां पर इन जनरल से ये अपनी बात करने के लिए जा रहे हैं। तो here is section number 16 मालिक। सबसे पहली शर्त ये निकल के आती है, आप रेसिपिएंट जी आईटीसी बुक करना चाह रहे हो ना, तो यार आपके हाथ में एक ऐसा कागज का टुकड़ा होना चाहिए जिसके बेसिस पर यह सिद्ध किया जा सके कि आपने जीएसटी का पेमेंट अपनी पॉकेट से किया है। तो इसमें जो सप्लायर का इनवॉइस है उसमें आपसे जीएसटी चार्ज किया गया था, वो डॉक्यूमेंट के रूप में काम करेगा। डेबिट नोट बिल्कुल काम करेगा। क्या बिल ऑफ सप्लाई काम करेगा? जी नहीं, बिल ऑफ सप्लाई में आपसे कुछ चार्ज नहीं किया जाता है। जो सप्लायर आदमी है वो खुद अपनी पॉकेट से जीएसटी भरता है। तो बिल ऑफ सप्लाई के बेसिस पर आप अपनी किताबों में आईटीसी बुक करने जैसी बात नहीं कर सकते। मोरओवर वो जो 1% या 5% एज द केस में भी सप्लायर अपनी पॉकेट से भरता है, वो पैसा इनपुट टैक्स की परिभाषा में भी नहीं आता है, और जब इनपुट टैक्स नहीं बनता है तो आईटीसी उसका हम क्लेम भला कैसे कर सकते हैं। अगर हमने गुड्स इंपोर्ट किया है तो वहां पर बिल ऑफ एंट्री नाम का डॉक्यूमेंट होता है जिसमें यह सिद्ध होता है कि हाँ हमारी जेब से जीएसटी गया है। 9-4 का मैटर है, आरसीएम पड़ता है तो वहां पर आकर जो सेल्फ इनवॉइसिंग होती है जिससे रेसिपिएंट खुद के लिए रख लेता है, उसके बेसिस पर हम कह सकते हैं कि हाँ आपकी जेब से जीएसटी गया है। बिल ऑफ सप्लाई हुआ, ये रिसीट वाउचर हुआ, ये कुछ ऐसे कच्चे डॉक्यूमेंट हैं जिनके बेसिस पर हमें आईटीसी नहीं मिल सकता है। तो पहली शर्त ये आ गई कि हाँ हमारे पास में एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए। दूसरी शर्त है, सारी की सारी कंडीशंस हमारी पूरी होनी चाहिए। दूसरी शर्त ये है कि जो सप्लाई हम ले रहे हैं गुड्स की या सर्विस की, वो हमें यानी रेसिपिएंट को रिसीव हो जानी चाहिए।
रिसीव चाहे मुझे हो तो बहुत अच्छी बात है, या मेरे कहने पर, मेरी डायरेक्शन पर, मेरे जॉब वर्कर को या किसी थर्ड पार्टी को मेरे कहने पर वहां माल डिस्पैच किया जा रहा है। जैसे bill to ship to model में होता है कि बिलिंग तो यहां हो गई, शिपिंग मेरे इशारे पर कहीं और कराई जा रही है। तो जैसे ही मेरे कहने पर वहां जो थर्ड पार्टी को या जॉब वर्कर को डिलीवरी हुई है, ऐसे मान लिया जाएगा कि गुड्स मुझे रिसीव हो गया है और मैं मेरी किताबों के अंदर आईटीसी अपना क्लेम कर सकता हूं। <clears throat> अगर गुड्स लॉट में आता है तो आखिरी लॉट का मैं वेट करना पड़ेगा। जब आखिरी लॉट मिल जाएगा उस समय कह पाएंगे कि हाँ हमें सप्लाई रिसीव हो गई है और उसी पर्टिकुलर मंथ के अंदर हम अपना आईटीसी बुक्स में क्लेम कर सकते हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक राधे, यस सर। आगे बढ़ते हैं और आगे निकल के आता है नंबर तीन पर यह मालिक <clears throat> जीएसटी पेड। जो सप्लायर आदमी है जिसने हमसे जीएसटी चार्ज किया है, क्या उसने आगे उसका पेमेंट किया भी है या नहीं किया? क्या वो पैसा गवर्नमेंट के पास पहुंचा है या नहीं पहुंचा? गवर्नमेंट हमें उतना ही आईटीसी देगी जितना कि उसे ऑलरेडी मिल चुका है। अगर सप्लायर ने पैसा नहीं चुकाया है तो हमें भी आईटीसी मिलने वाला नहीं है। वो जीएसटीआर वन भरता है, टू बी में हमारे पास रिफ्लेक्शन होता है, टू बी के बेसिस पर ही हम अपना आईटीसी ले सकते हैं। लेटर ऑन उसने अपना थ्री बी फाइल नहीं किया, जीएसटी नहीं भरा, तो जो हमने बुक किया था वो भी रिवर्स हमें करना पड़ जाता है। मोटी बात यही है कि भाई आप सप्लायर जी, आपको जीएसटी का पेमेंट गवर्नमेंट को करना पड़ेगा, तभी फाइनली हमें हमारा जीएसटी का क्रेडिट मिल पाएगा। पहले पाँच परसेंट वाला कॉन्सेप्ट हुआ करता था कि अगर उसने जीएसटी आर वन में नहीं दिखाया है तो जितने इनवॉइस नहीं दिखाए हैं उनका पाँच परसेंट या जो भी डिस्प्यूटेड अमाउंट है विच एवर इज अर्लियर वो मिल जाया करता था वो, लेकिन वो पाँच परसेंट वाला कॉन्सेप्ट ओमिट कर दिया गया है। अब सीधी बात यह है कि जितना टू बी में दिख रहा होगा उतने तक ही आप एलिजिबल यहां पर हो पाएंगे, दैट्स इट. रेसिपिएंट भी अपना रेगुलरली टैक्स पे कर रहे हो, रेसिपिएंट अपना नहीं भर रहा है खुद, तो आप आईटीसी की उम्मीद सरकार से मत करिएगा। तो सप्लायर और रेसिपिएंट दोनों का टैक्स भरा होना चाहिए, तभी आप इसके हकदार हो सकते हैं। आज सरकार को कुछ देना पड़ रहा है तो सरकार कितने नाज और नखरे कर रही है आप यहां पर देख सकते हैं। एक कॉन्सेप्ट डाला 180 डेज का, ये सारी क्यूमुलेटिव फॉलो करनी पड़ेंगी आपको कंडीशंस, कि मेरे पास इनवॉइस यहां आ जाता है और मैं इनवॉइस के बेसिस पर अपने बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर क्रेडिट बुक कर लेता हूं। कर लिया, खुशी खुशी कर लीजिए, लेकिन ध्यान रखना आपको 180 दिन के अंदर अंदर सप्लायर को पेमेंट करनी पड़ेगी। 180 दिन मोटा मोटी 6 महीने आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। मैंने पेमेंट कर दी है, इट्स ओके, जो मेरा आईटीसी बुक कर लिया था रिमेन अलाउड।
लेकिन अगर मैं पेमेंट नहीं करता हूं फुल या प्रोपोर्शनेटली, तो जितनी तक मैंने पेमेंट नहीं करी है उससे कनेक्टेड जो मेरा आईटीसी बनता है वो मुझे रिवर्स करना पड़ेगा, यानी कि वो मुझे पे करना पड़ेगा विद इंटरेस्ट, क्योंकि सरकार मुझे उसके लिए 180 दिन की समाप्ति पर इनएलिजिबल ठहरा रही है कि भाई आप इनएलिजिबल थे लेकिन आप तो पहले बुक कर चुके थे, तो अब ब्याज के साथ हमें हमारा पैसा लौटा दीजिएगा। तो प्रोपोर्शनेट, अगर मैंने बिल्कुल पेमेंट नहीं किया है तो पूरा का पूरा रिवर्सल, अगर कुछ पार्ट पेमेंट कर दिया है मैंने तो फिर अकॉर्डिंगली जितना नहीं किया है उतने तक का रिवर्सल एक सौ इक्यासीवें दिन की सुबह हमें खुद अपने हाथों से करना पड़ेगा। लेकिन सर अगर बाद में पेमेंट कर दिया पार्टी को तो, तो ठीक है, आप पेमेंट बेसिस पर अपना आईटीसी क्लेम कर सकते हैं, रीबुक कर सकते हैं। जब जब जितना जितना पे करते चले जाओगे तब तब उतना आईटीसी आप रीक्लेम करते चले जाइएगा। तो नहीं, मोटी बात यह है कि initially you are eligible to book the credit on invoice basis as and when the invoice received, लेकिन 180 दिन में पेमेंट नहीं हुआ और आपका रिवर्सल हो गया तो रीबुक किया जाएगा आपका पेमेंट बेसिस पर। Very simple. लेकिन ये जो कंडीशन है आपकी ये एप्लीकेबल नहीं होगी। कहां का 180 दिन जैसी बात नहीं करेंगे। अगर मुझे आरसी में टैक्स भरना है तो भरने वाला भी मैं ही हूं, क्रेडिट लेने वाला मैं ही हूं, तो बिल पेमेंट की कोई कंडीशन का लॉजिक बनता ही नहीं है। अगर सप्लाई फ्री ऑफ कॉस्ट थी, कुछ सप्लाई होती है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होने के बावजूद भी सप्लाई बनती है, मान लीजिए डीम डिस्टिंक्ट की बात हो रखी है, तो पेमेंट की तो कभी बात होगी ही नहीं, तो यहां पर तो बिना बात के रिवर्सल ऑटोमेटिकली हो ही जाएगा एक सौ इक्यासीवें दिन। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, एफओसी सप्लाई है, फ्री ऑफ कॉस्ट सप्लाई है, उस पर भी ये कंडीशन हम लागू नहीं करेंगे। एक क्लैरिफिकेशन और दे रखी है कि मान लीजिए सप्लायर का ऑब्लिगेशन था टेन थाउजेंड टोटल अमाउंट बनता था और आठ हजार मैंने सप्लायर को दे दिया, दो हजार सप्लायर के कहने पर किसी थर्ड पार्टी को दे दिया, supplier obligation paid by the recipient. तो ये वाला जो पैसा है ये भी सप्लायर को ही पे किया हुआ माना जाता है। आठ इसको दिया, दो इसको दिया, मैंने पूरा टेन का टेन दे दिया, तो ऐसे वाले केस में एक सौ अस्सी दिन जैसी बात आ ही नहीं सकती because I have complied the same automatically. उसके बाद कहते हैं कि जो आप इनवर्ड सप्लाई अपनी लेकर आ रहे हो ना भाई, तो आप उसे अपने बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल करके चलना। बहुत लोग करते हैं कि कंपनी के नाम पर बिलिंग करा दी, लेकिन practically they are using that material at their home, तो ये नहीं चलेगा। हम बिजनेस की बात कर रहे हैं, बिजनेस टैक्स पढ़ रहे हैं, बिजनेस का आउटपुट टैक्स है, बिजनेस के अंदर क्रेडिट है, तो उसका यूज भी इनवर्ड सप्लाई का बिजनेस पर्पस के लिए होना चाहिए। डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक्टिव पैसिव जैसे मर्जी हो, बट used or intended to be used, that is for business purpose only. Only then we are eligible to book the credit. And one more thing, इतना ही नहीं, अगले स्टेप पर आकर मेरी जो आउटवर्ड सप्लाई है वो नॉन एग्जेम्प्टेड होनी चाहिए। तो मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। नॉन एग्जेम्प्टेड का मतलब क्या कि जो एग्जेम्प्टेड नहीं होनी चाहिए। तीन तरह की आउटवर्ड सप्लाई हो सकती है, एग्जेम्प्टेड, टैक्सेबल और जीरो रेटेड।
तो एग्जेम्प्टेड नहीं होनी चाहिए, तो बचा क्या नॉन एग्जेम्प्टेड के लिए? टैक्सेबल और अपना जीरो रेटेड, ये दो तरह की सप्लाई जो अपनी है मालिक, तो इन पर बेस्ड होकर हम बात अपनी कर रहे हैं कि अगर टैक्सेबल है या फिर एक्सपोर्ट या एसईजेड को सप्लाई कर रहे हो तो उसे जीरो रेट के नाम से जानते हैं, तो हमें करस्पॉन्डिंग आईटीसी अलाउ रहता है, ऐसे करके बोल दिया जाता है। आईटीसी को बुक करने की लास्ट डेट क्या है? अगर ये मेरा फाइनेंशियल ईयर है, यहां पर इनवॉइस की बात हो रखी है, तो अगले फाइनेंशियल ईयर में thirtieth November of next financial year, पहले ये 20 अक्टूबर हुआ करता था, thirtieth November of next financial year और एनुअल रिटर्न फाइलिंग की date, whichever is earlier, that will be the last date to book the credit. अगर मान लीजिए इससे कनेक्टेड कोई डेबिट नोट है जो दो साल बाद इश्यू किया जाता है, तो उसके लिए भी लास्ट डेट आईटीसी बुक करने की क्या यही वाली रखेंगे जो मेन इनवॉइस की थी, या डेबिट नोट के लिए इंडिपेंडेंट निकालेंगे? सब इंडिपेंडेंट निकालेंगे। For debit note we will check, we will check separately उसके हिसाब से कि भाई उसके अगले साल का 30 नवंबर और उस पर्टिकुलर ईयर की जिसमें डेबिट नोट की बात हुई है उसकी एनुअल रिटर्न, तो whichever is earlier that will be the last date to book the ITC with respect to the debit note. ITC और डेप्रिसिएशन, कैपिटल गुड्स लेकर आया लाख रुपए का, जीएसटी अठारह हजार का बनता था, अठारह हजार का ट्रीटमेंट क्या कर सकते हैं? अगर मैंने इसका आईटीसी क्लेम कर लिया है तो income tax point of view से जो डेप्रिशिएबल अमाउंट निकलता है फिर उसका ये हिस्सा नहीं बनेगा, फिर वहां पर एक लाख की बात होगी, एक लाख पे डेप्रिसिएशन मिलेगा। और अगर मैंने इसका आईटीसी क्लेम नहीं किया है तो मेरी एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट बनते हुए डेप्रिशिएबल वैल्यू का हिस्सा बनेगा और वहां पर एक अट्ठारह ये करा दिया जाएगा ऐसे करके। तो इधर आईटीसी और depreciation of the GST paid on capital goods, ये हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ठीक है, आगे है कैपिटल गुड्स को होल लाइफ इस्तेमाल करना होता है। अगर होल लाइफ इस्तेमाल नहीं किया है तो प्रपोर्शनेट रिवर्सल्स हमें करने पड़ जाते हैं। डीम्ड लाइफ पांच साल रखी गई है कैपिटल गुड्स की, मैंने दो साल यूज कर लिया, तीन साल फिर डिस्कार्ड कर दिया, निकाल दिया, तो दो साल तक यूसेज पीरियड का आईटीसी मेरे पास में रहेगा, बैलेंस मुझे रिवर्स करना पड़ जाएगा। ये डिटेल में सिखाया जाता है आपके सेक्शन 18 सब सेक्शन 6 में। यहां तो सिर्फ इतना बोला है कि प्रपोर्शनेट रिवर्सल हो जाएगा, तो प्रपोर्शनेट ये दस आठ सौ आया और आउटपुट साइड में जो जीएसटी बनता है उसके डिस्कार्ड करने पर वो विच एवर इज हायर वो आपको फाइनली यहां पर पे करना पड़ जाता है। उसके बाद में फ्रॉडुलेंट इंटेंट में आईटीसी आपको अवेलेबल नहीं होगा। मान लीजिए मैंने अपनी फीस कैश में ले ली, फीस थी एक करोड़ की, जीएसटी अठारह लाख रुपए का, एक करोड़ अठारह लाख रुपए, अठारह लाख रुपए गवर्नमेंट को पे नहीं किया है, मेरी पॉकेट में चला गया, मैं खा गया। उधर ऑडिटोरियम का भी किराया आया था बीस लाख का, तीन साठ का उस पर जीएसटी लग के आया था, करस्पॉन्डिंगली मैंने वो आईटीसी भी नहीं लिया, वरना क्वेश्चनिंग हो जाती कि ऑडिटोरियम किराए पे लिया तो करा क्या था, क्या डांस किया था उसके अंदर आपने जाके, तो वहां दिक्कत हो सकती, तो मैंने ये भी नहीं लिया।
Later on show cause notice आ गया, केस पकड़ा गया, डिमांड ऑर्डर बना, 18 लाख जीएसटी भरना पड़ा, ये भरना पड़ा और पेनल्टी भी यहां पर भरनी पड़ी। अब मैंने कहा साहब ये सब ले रहे हो तो मुझे ये भी तो दो, ये भी तो उसे करस्पॉन्डिंग था। सरकार ने कहा नहीं, क्योंकि आपने पकड़वाया नहीं, हमने आपको पकड़ा है, हमारी मेहनत लगी हुई है, फ्रॉडुलेंट इंटेंट के केस में हम आपको आईटीसी अलाउ नहीं करेंगे, ऐसे बोल दिया जाता है। और फाइनली जो आपका क्रेडिट है ये सेक्शन 17 सबसेक्शन 5 के मुताबिक एक ब्लॉक्ड क्रेडिट नहीं होना चाहिए। अगर वो ब्लॉक्ड क्रेडिट है तो उसका आईटीसी आपको नहीं दिया जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। अब बढ़ें आगे। यस सर।
हाँ बच्चा आजा, आ गए। अब ब्रेक क्यों लेना पड़ता है एक घंटे में? इसलिए कि बोलते बोलते ना कहीं ना कहीं गति तेज हो जाती है। अब पांच मिनट के ब्रेक से ठहराव आता है और आराम से तसल्ली से बात करते हैं। इसके लिए हम सेक्शन नंबर 17 के छह सबसेक्शन हैं, 1 2 3 4 5 6, 5 और 6 के अंदर हम लोग बात करते हैं ब्लॉक्ड क्रेडिट की, the most important discussion. Exam में सेक्शन 17 से आएगा ही आएगा, लिख कर ले लो आप मुझसे, इस सेक्शन में से आएगा ही आएगा। ब्लॉक्ड क्रेडिट की इसमें बात कर रहे हैं और जो बाकी बचे हुए सेक्शन हैं 1 2 3 4, उनमें बात की जाती है आपके लिए कि भाई अगर मान लीजिए कुछ एग्जेम्प्टेड में कुछ नॉन एग्जेम्प्टेड में लगाया जाए तो कैसे प्रपोर्शनेट करोगे, या फिर कुछ टैक्सेबल में लगाया जाए कुछ नॉन टैक्सेबल में लगाया जाए तो प्रपोर्शनेट कैसे करके चलोगे, उन तमाम बातों पर इसकी चर्चा करी जाती है। ठीक है, तो यहां पर सबसे पहले आपके सामने आ रहा है ब्लॉक्ड क्रेडिट और इसमें बात करते हैं पैसेंजर मोटर व्हीकल की। तो पैसेंजर मोटर व्हीकल में सिर्फ और सिर्फ आपकी बात करी जा रही है उन पैसेंजर मोटर व्हीकल की जिसकी कैपेसिटी 13 या उससे कम की है, यानी कि बस या मिनी बस, बस नहीं मिनी बस कह सकते हो, मिनी बस भी नहीं कहोगे आप, कार कहोगे बेसिकली इसे। मतलब आपको यह ध्यान रखना 13 परसेंट या कम की बात कर रहे हैं, कारों की बात कर रहे हैं। क्या यहां बस के लिए कोई भी डिनाई कर रखा है? The answer is no. अगर कोई व्यक्ति बस खरीदता है और बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहा है तो उसका क्रेडिट डेफिनेटली अवेलेबल यहां पर होकर रहेगा। इसको पढ़ने से पहले, सेक्शन 17(5 को पढ़ने से पहले हमारे पास कुछ थंब रूल भी हैं, इनको ध्यान में रखना बड़ा जरूरी है। <clears throat> जैसे मान लीजिए नॉर्मली क्या होता है कि अगर गुड़ दे दिया है तो गन्ना भी दे देंगे, गन्ने से गुड़ बनता है, बहुत ढेर सारे गन्ने को प्रोसेस करके इतना सा गुड़ बनता है। अगर कोई व्यक्ति गुड़ देने की कैपेसिटी रखता है तो क्या वो गन्ने के लिए मना करेगा? The answer is no. दूसरा, अगर गन्ना भी नहीं दिया है तो गुड़ भी नहीं दिया जाएगा, या तो ये है तो ये भी होगा, ये नहीं तो ये भी नहीं होगा। लेकिन कुछ सर्कमस्टांस ऐसे भी आएंगे कि जहां पर गुड़ तो दे दिया जाए, सॉरी गुड़ तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन गन्ना जरूर दे देंगे। वो सारी सिचुएशंस बताऊंगा कहां कैसे निकल के आएगा। एक और थंब रूल आता है, जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट। मतलब कि नॉर्मली कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे रेस्टोरेंट की सर्विस हो गई, नॉर्मली इसका क्रेडिट डिनाई किया जाता है, लेकिन अगर लेने वाला रेसिपिएंट खुद सिमिलर बिजनेस में एंगेज्ड हो, जैसी सर्विस वो ले रहा है वैसे ही आगे सप्लाई दे रहा हो, तो उन व्यक्तियों को एक्सेप्शनली वहां पर क्रेडिट अवेलेबल हो जाता है। ठीक है जी। उसके बाद एक और आता है लीगल रिक्वायरमेंट। नॉर्मली अगर किसी चीज का क्रेडिट डिसअलाउ कर रखा है लेकिन वो किसी और लॉ के तहत लीगल रिक्वायरमेंट है, तो वहां पर उसका क्रेडिट अलाउ करवा दिया जाता है। बात करेंगे हम यहां पर आगे चलकर आपसे वन बाय वन तमाम चीजों की। तो सबसे पहले बोला है कि कारों का क्रेडिट अवेलेबल नहीं करवाया जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है, प्रोवाइज सीए है, और ये अपने बिजनेस पर्पस के लिए कोई कार खरीदती है, तो कार का क्रेडिट इसे अवेलेबल नहीं करवाया जाएगा। क्योंकि अगर कंपनीज को कारों का क्रेडिट अवेलेबल करवा देते तो मैं बताऊं, मुझे पर्सनली कारों का बड़ा शौक है, मेरे पास एक नहीं दो नहीं पांच पांच कारें हैं, तो मैं तमाम कारों को कंपनी के नाम पर ही खरीदता और बिना बात का अनयूजुअल क्रेडिट में ले जाता। और ये ट्रेस करना बड़ा मुश्किल होता है कि क्या मैं अपनी पांचों कारों को अपने बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं या नहीं कर रहा। फिर तो अगर मेरे पड़ोसी को भी कार खरीदनी होती तो मैं उसको बोलता कि तू मेरी कंपनी के नाम पर ले, जिससे कि मेरी कंपनी को क्रेडिट मिल जाएगा और जितना बेनिफिट मुझे होगा उस बेनिफिट को हम आपस में डिवाइड कर लेंगे, बांट लेंगे, कुछ फायदा तुझे भी होगा कुछ फायदा मुझे होगा और हम चूना लगा देंगे सरकार को मिलाकर, ऐसे करके। तो इसके लिए कारों का क्रेडिट नॉर्मली डिसअलाउ कर दिया गया है। अब सवाल ये उठता है कि मेरी कार का तो मुझे क्रेडिट नहीं मिला, लेकिन कार रखूंगा तो उसे पालने के लिए कुछ मुझे रिपेयर मेंटेनेंस है, सर्विसिंग है, स्पेयर पार्ट्स है, एटसेट्रा है, ये सब भी भविष्य में खरीदने होंगे, लेने होंगे, क्या इनका क्रेडिट मिलेगा? भाई साहब जब गुड़ का ही क्रेडिट नहीं दिया, कार का ही क्रेडिट नहीं दिया गया, तो कार से जुड़ी हुई जो सप्लाईज हैं, चाहे रिपेयर मेंटेनेंस की हो, इंश्योरेंस की हो, स्पेयर पार्ट्स एटसेट्रा हो, क्या उनका क्रेडिट मिलेगा? The answer is no. जहां गुड़ नहीं दिया गया है वहां पर गन्ना भी नहीं दिया जाएगा, ऐसे करके यहां पर बोल दिया जाता है। लेकिन कुछ मामलों में, कुछ मामलों के अंदर यह बताया जाता है मेरे बच्चा, मेरे कबूतर, <clears throat> कि कुछ व्यक्तियों के लिए जो कार है वो बैकबोन का काम करती है और जिन बिजनेस के लिए बैकबोन का काम करती है उनको एक्सेप्शनली हम क्रेडिट अलाउ कर देंगे। इसमें आता है आपका एसटीडी। एस का मतलब है कि अगर आप कारों की फर्दर सप्लाई का बिजनेस करते हैं, मैंने कार खरीदी और आगे कार को बेचता हूं या किराए पर देता हूं या कोई और एक्टिविटीज करता हूं, तो मुझे कार का यहां पर क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा। टी का मतलब है ट्रांसपोर्टेशन। अगर मैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ के बिजनेस में, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर के बिजनेस में एंगेज्ड हूं, टूर एंड ट्रेवल एजेंसी में चलाता हूं, तो कार मेरे बिजनेस के लिए बैकबोन है, उसके बिना मेरा बिजनेस नहीं चल सकता है, तो मुझे उसका क्रेडिट यहां पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। अगला है यहां पर डी, ड्राइविंग स्कूल जो चलाते हैं उनका बिजनेस मोटर कार पर ही टिका हुआ होता है, कार पर ही टिका हुआ होता है, इसलिए उनको भी कार का क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाता है। जब कार का क्रेडिट मिल गया है तो कार से जुड़ी हुई जो अन्य चीजें होती है, लाइक इंश्योरेंस की सर्विस ली है, रिपेयर मेंटेनेंस की सर्विस ली है, तो क्या उनका क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। जब पूरी की पूरी कार का क्रेडिट दे दिया, जब पूरा का पूरा गुड़ दे दिया, तो गन्ना देने में भला क्या शर्म आ रही है। तो यानी कि इन व्यक्तियों को कार से जुड़ी हुई सर्विसेज का, इनवर्ड सप्लाई का भी क्रेडिट अवेलेबल यहां पे करवा दिया जाता है। पहले बताइए बात पकड़ में आई या नहीं आई मालिक? Please tell me, waiting for your reply. अगले हेड में बात करते हैं एयरक्राफ्ट की और पानी के जहाजों की। जहाज की बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिए किसकी बात कर रहे हैं, जहाजों की बात कर रहे हैं। यहां पर क्या हमने कोई ट्रक की बात करी है? ट्रक की बात नहीं हुई। ट्रक हमारा ब्लॉक्ड क्रेडिट श्रेणी में नहीं आता है। इसका मतलब ट्रकों का क्रेडिट हमें नॉर्मल तरीके से अलाउ हो जाएगा अगर हम उसे बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो। जो रिस्ट्रिक्शन है, जो कांटा लगा हुआ है वो कारों पर और जहाजों पर लगा हुआ है, बाकी किसी और मोटर व्हीकल पे इस तरह से ब्लॉक्ड क्रेडिट की बात नहीं करी गई है, तो उनका क्रेडिट नॉर्मल तरीके से अलाउ होगा, बशर्ते कि वो बाकी सारी कंडीशंस क्रेडिट बुक करने की पूरी करते हों। तो यहां पर बोलते हैं कि नॉर्मली जहाजों का क्रेडिट अवेलेबल नहीं होगा, चाहे वो इंडियन नेवी का जहाज है, चाहे एयरफोर्स का है, चाहे अंबानी जी ने अपने लिए जहाज खरीद रखा है, भाई साहब उनका क्रेडिट उनको अवेलेबल नहीं करवाया जाएगा। यहां तक कि उनका जो रिपेयर मेंटेनेंस है उसका भी क्रेडिट अवेलेबल नहीं करवाया जाएगा, ऐसे करके बोलते थे। लेकिन कुछ लोगों के लिए जहाज जो हैं ये बैकबोन का काम करते हैं इनके बिजनेस के लिए, तो जिनके लिए ये बैकबोन है उनको इसका क्रेडिट अवेलेबल यहां पे करवा दिया जाएगा। जैसे मान के चलिएगा आप further supply of further supply of motor vehicle मतलब जहाज, जहाजों के आप फर्दर सप्लाई में एंगेज्ड हैं, आपका बिजनेस ही इस चीज का है, तो यहां आपको क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा। मैं जहाज खरीदता हूं, आगे बेचता हूं या फिर आगे किराए पर देता हूं, तो मेरा बिजनेस ही इस चीज का है, तो मुझे इसका क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा। टी का मतलब है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर की अगर मैं सर्विस देता हूं, मैं एयर इंडिया हूं, जहाज खरीदा और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर की सर्विस दे रहा हूं, तो एयर इंडिया को यहां पर क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा। दूसरी बात यह कि पीछे जो बात कर रहे थे ये बात थी पैसेंजर मोटर व्हीकल की।
सिर्फ यहां गुड्स की बात नहीं कर रहे थे, लेकिन जो जहाज है, चाहे वो आपका गुड्स के लिए इस्तेमाल होने वाला जहाज हो, चाहे वो पैसेंजर के लिए होने वाला हो, दोनों की बातें करी जा रही हैं। तो यहां पर अगर मैं जहाजों का इस्तेमाल अपने गुड्स ट्रांसपोर्टेशन के लिए करता हूं तो भी मुझे इसका क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा ऐसे करके, फॉर पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन हो या फिर मेरा ये गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन हो, दोनों में ये अवेलेबल हो जाएगा। अब मान के चलिए लाइक कोई एक जहाजों की ट्रेनिंग देते हैं कोई नेविगेशन के लिए, जैसे मान लीजिए एक इंस्टीट्यूट है जो कि जहाज उड़ाना सिखाते हैं और उन्होंने अपने इंस्टीट्यूट के लिए एक जहाज खरीद रखा है, चाहे वो पानी का हो चाहे वो हवाई जहाज हो, उसके लिए इसका जो जहाज है वो एक इसके लिए एक बैकबोन का काम करता है, इसलिए उसका भी यहां पर क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। यहां पर एक लाइन एक्स्ट्रा एडेड है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, क्योंकि जहाज दोनों कैटेगरीज में आ रहे हैं, चाहे वो पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन में हो चाहे गुड्स ट्रांसपोर्टेशन में हो, दोनों में आ रहे हैं। लेकिन पिछले वाले केस के अंदर सिर्फ पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की ही बात हम करके चल रहे थे। सर आप चाबुक लग रहे हो, ये चाबुक क्या होता है भाई? ओए चाबुक पहले बताइए, ये कंप्लेंट है या कॉम्प्लीमेंट है, ये तो बता मुझे राजा हिंदुस्तानी। चाबुक। चलिए जी, उसके बाद में आगे बात करते हैं मालिक कि जहाजों को, ऑब्वियस सी बात है अगर जहाजों का हमें क्रेडिट मिल रहा है तो उसके कनेक्टेड जो भी यहां पर हमारी लाइक इसके संबंध में रिपेयर मेंटेनेंस इंश्योरेंस की जो सर्विसेज होंगी उनका भी हमें यहां पर क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा ऐसे करके। ठीक है जी, ओके सर। आगे एक बात और निकल कर आती है, ये वाले जो जहाज थे जिनका क्रेडिट हमें अवेलेबल नहीं हुआ था, अंबानी जी को जहाज का क्रेडिट नहीं मिला, तो जहाज का जो इंश्योरेंस होगा, रिपेयर मेंटेनेंस होगा, क्या उसका क्रेडिट मिल जाएगा? सर गुड़ ही नहीं मिला तो गन्ना की भी उम्मीद मत करिएगा। लेकिन इस बात के दो एक्सेप्शन हैं। दो एक्सेप्शन में एक आता है टाटा और एक आता है अंबानी का एक्सेप्शन। अब टाटा मतलब जैसे कि भाई ये कार मैन्युफैक्चर करते हैं, कार इनके लिए स्टॉक के रूप में होती है और इन्होंने अपने स्टॉक का इंश्योरेंस ले रखा है। नॉर्मली कारों का क्रेडिट उनको, नॉर्मली ये जो इंश्योरेंस वगैरह होते हैं, कारों का जो इंश्योरेंस का क्रेडिट है ये उनको मिलता है जिनके लिए कार कैपिटल गुड्स के रूप में होती है, जिनको ये क्रेडिट कारों का भी मिल जाता है। लेकिन टाटा वालों के लिए तो ये स्टॉक है, तो इसके लिए तो कार का क्रेडिट मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि क्रेडिट तो उस चीज का मिलता है जो हमारी इनवर्ड सप्लाई होती है, तो कार मैन्युफैक्चर कर रहे हैं तो कारों का तो क्रेडिट बुक करने की कोई बात ही नहीं आएगी। लेकिन कारों का जो इंश्योरेंस करवा रखा है उसका क्रेडिट मिलेगा। The answer is yes. ऐसे ही इंश्योरेंस कंपनी के संबंध में इंश्योरेंस कंपनी जो होती है वो कारों का इंश्योरेंस करती है, प्रीमियम उसका मुख्य एक्सपेंडिचर होता है और जो क्लेम्स देने पड़ते हैं रिपेयर मेंटेनेंस के वो इनका मुख्य खर्चा यहां पर होता है। तो रेवेन्यू पर जब इनका जीएसटी जा रहा है तो खर्चे पर भी इनको क्रेडिट मिल जाना चाहिए। नॉर्मली कारों के इंश्योरेंस का, रिपेयर मेंटेनेंस एटसेट्रा का क्रेडिट उन्हीं को मिलता है जिनको कारों का क्रेडिट मिला हुआ हो, लेकिन इंश्योरेंस कंपनी का इस कार के क्रेडिट से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि कार किसी और की है। बट एक्सेप्शनली इनको इसका यहां पर जो रिपेयर मेंटेनेंस का बिल है इसका क्रेडिट यहां पर अवेलेबल हो जाएगा। तो अंबानी मतलब इंश्योरेंस कंपनी और टाटा मतलब कार मैन्युफैक्चरर। टाटा अंबानी को गन्ना मिल जाएगा, भले ही गुड़ इनके पास में ना हो, भले ही गुड़ ना मिला हो, बट इनको यहां पर गन्ना जरूर दे दिया जाएगा। यही चीज मैं आपको यहां पर समझा रहा था पीछे कि या तो गुड़ मिला है तो गन्ना भी मिलेगा, गुड़ नहीं तो गन्ना भी नहीं। लेकिन टाटा अंबानी के केस में गुड़ तो नहीं है, कार का तो क्रेडिट नहीं मिला, लेकिन उससे जुड़ी हुई जो सर्विसेज हैं उनका क्रेडिट इनको यहां पर अवेलेबल करवा दिया जाता है। ठीक है सर जी, <clears throat> ओके मालिक, आगे बढ़ते हैं प्रभु जी। इसके बाद में फिर आती हैं आपकी पर्सनलाइज्ड लेवल की कुछ एक सर्विसेज यहां पर आ जाती हैं, जैसे कि मान लीजिए फूड एंड बेवरेजेस हो गई, आउटडोर केटरिंग की सर्विस हो गई, लाइक खाओ पियो ऐश करो मित्रों, और आपके ब्यूटी ट्रीटमेंट की सर्विस हो गई, हेल्थ की हो गई, कॉस्मेटिक प्लास्टिक सर्जरी हो गई, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस। इन सभी में कॉमन क्या है? ये व्यक्तिगत सर्विसेज हैं, मतलब इनका जो रियल कंजम्पशन करने वाला है वो एक इंडिविजुअल होता है। अब ब्यूटी ट्रीटमेंट की सर्विस कोई कंपनी तो नहीं होती ना, कंपनी का तो ब्यूटी ट्रीटमेंट नहीं होता ना, फेशियल मसाज तो एक इंसान का ही होगा ना, तो ये इंसानों से जुड़ी हुई सर्विसेज हैं। तो यहां पर लॉ मेकर कहता है कि भैया ये तो व्यक्तिगत नेचर की है, डायरेक्टर एम्प्लॉय वगैरह ये सब मौज कर रहे हैं, तो कंपनी को हम इसका क्रेडिट अवेलेबल नहीं करवा के देंगे। नो मींस नो, क्रेडिट के लिए डिसअलाउ कर दिया जाता है। लेकिन यहां पर कॉन्सेप्ट काम करेगा आपको जैसे को तैसा। जैसे मान लीजिए रेस्टोरेंट की या फूड बेवरेजेस की सर्विसेज का जो क्रेडिट है वो नॉर्मली डिसअलाउ किया जाता है, लेकिन अगर ये सर्विस लेने वाला खुद एक रेस्टोरेंट हो, एक सागर रत्ना रेस्टोरेंट है और वो फूड सप्लाई कर रहा है प्रोवाइड सीए एक कंपनी को, तो कंपनी को तो इसका क्रेडिट अवेलेबल नहीं होगा, लेकिन किसी पर्टिकुलर डे पर ज्यादा डिमांड आ जाती है और सागर रत्ना कुछ खाना मंगवाता है वेज इंडिया से, तो यहां ये भी एक रेस्टोरेंट है, यहां से खाना मंगवाता है, तो जो खाना एक सिमिलर बिजनेस एक्टिविटीज के अंदर सप्लाई किया गया है वहां पर सागर रत्ना को इसका क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। दूसरा, इंसानों का जो इंश्योरेंस यहां पे करवाया जाता है उस इंश्योरेंस का क्रेडिट नॉर्मली अवेलेबल नहीं होता, लेकिन अगर मान लीजिए केस हो आपका री इंश्योरेंस का, जैसे मान के चलिए अगर डायरेक्टर है प्रोवाइज का, एलआईसी का इंश्योरेंस उन्होंने ले रखा है बिलिंग कंपनी के नाम पर थी, तो कंपनी को इसका क्रेडिट अवेलेबल नहीं होगा। लेकिन एलआईसी अगर कुछ पार्ट री इंश्योरेंस कर देती किसी दूसरी इंश्योरेंस कंपनी को, तो निश्चित तौर पर दूसरी इंश्योरेंस कंपनी एलआईसी से प्रीमियम चार्ज करेगी, तो उस पर एलआईसी को यहां पर क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। इज इट ओके मालिक? अगर हां तो प्लीज मुझे जवाब दीजिएगा, उसके बाद फिर हम चर्चा को और आगे अपना विस्तार से बढ़ाकर चलते हैं।
सर ये इंटर वाले भी देख सकते हैं। हाँ बाबू, तीन सेक्शन, सेक्शन 16, 17, 18 ये इंटर वालों के लिए भी हैं और उन दोनों के लिए फाइनल इंटर दोनों के लिए तीनों सेक्शन समान रूप से एप्लीकेबल होते हैं। तो ये इंटर फाइनल दोनों देख रहे हैं। उसके बाद आ, हमारी यहां पर बात हो जाती है और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। लाइक लीगल रिक्वायरमेंट की यहां पर बात आ रही होती है। नॉर्मली क्या होता है कि जैसे मान के चलिएगा कि आ, कुछ एक सर्विसेज हैं, लाइक हम बात कर रहे थे ट्रैवलिंग की बात कर रहे थे, travel benefits to employee, normally इसका क्रेडिट अवेलेबल नहीं करवाया जाता है, लेकिन अदरवाइज लॉ के द्वारा ये एक नियम बना हुआ है कि अगर मान लीजिए कोई लेडी एम्प्लॉय है और रात के 11 बजे के बाद पिक या ड्रॉप, मतलब उनका नाइट शिफ्ट में ड्यूटीज है, तो उसके लिए एम्प्लॉयर को एक कैब करके देना मैंडेटरी होता है। तो वैसे वाले मामले के अंदर चूंकि अदरवाइज लॉ की रिक्वायरमेंट है और अगर यहां पर जीएसटी वाले क्रेडिट नहीं देंगे तो कहीं ना कहीं ये दूसरे लॉ का अपमान कर रहे हैं कि वो तो कह रहा कि नहीं करवाना जरूरी है और तुम कह रहे हो नहीं ऐसी की तैसी हम क्रेडिट भी नहीं देंगे, मतलब हम मानते नहीं इसको। तो इसलिए कहा गया कि अगर किसी अदरवाइज लॉ की रिक्वायरमेंट में आता है तो यहां पर क्रेडिट मिल जाएगा। दूसरा एग्जांपल हेल्थ इंश्योरेंस की बात करते हैं। हेल्थ इंश्योरेंस एम्प्लॉय के लिए रखा है, उसका कंपनी को क्रेडिट अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन कुछ केमिकल फैक्ट्रीज हैं जहां पर हेल्थ इंश्योरेंस लेना एम्प्लॉयर को मैंडेटरी होता है just because of otherwise law, तो वहां पर उनको अदरवाइज लॉ की लीगल रिक्वायरमेंट है, तो यहां पर उनको इसका क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो यह था आपका अगला वाला थंब रूल, जहां पर मैं आपसे बात कर रहा था कि नॉर्मली तो कुछ सर्विसेज का क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा, लेकिन वो किसी अदरवाइज लॉ की लीगल रिक्वायरमेंट में आता है तो यहां पर क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा ऐसे करके। Yes yes sir, Renu Agarwal, yes sir, मैं जानता हूं कि आप ये चाहते हो कि आप हमारा नाम ले लो सर जी। हाँ जी, बहुत खूब खा सर जी। अरे हम तो ऐसे कहते हैं हमारे साथ रहोगे तो ऐसे ऐश करोगे। हाँ जी। <clears throat> उसके बाद में बात आती है और आगे की तरफ, आगे क्या है, आगे चलिए, आगे बात करते हैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की। अभी वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट मालिक होता क्या है वो पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं। जहां पर गुड्स और सर्विसेज, जल ग्रहण कर लें जरा, जहां पर आपकी गुड्स और सर्विसेज इकट्ठी वैल्यू पर सप्लाई किए जाते हैं एंड रिजल्टेंट प्रॉपर्टी आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है, जैसे कि बिल्डिंग बनाने का ठेका, पुल बनाने का ठेका, रोड बनाने का ठेका, पाइपलाइन बिछाने का ठेका, ये सभी के सभी आपके वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट कहलाते हैं। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का क्रेडिट रेसिपिएंट को अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन इसके दो एक्सेप्शंस हैं बेसिकली। एक, जैसे को तैसा, यानी कि मैं एक खुद वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर हूं, my outward supply is of works contract, और अगर मैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की सर्विस लेता भी हूं, मान लीजिए मैंने कोई बड़ा प्रोजेक्ट पकड़ लिया, टाइम से कंप्लीट नहीं हो पा रहा, तो मैंने कुछ पार्ट सब कॉन्ट्रैक्ट कर दिया और एक दूसरे कॉन्ट्रैक्टर से मैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की सर्विस ले रहा हूं, देन आगे दे रहा हूं, तो मुझे इसका क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। दूसरी एक और बात, मान के चलिए मैं मेरी फैक्ट्री के लिए एक मशीनरी लेकर आता हूं, मशीनरी का मुझे क्रेडिट मिलेगा? यस मिलेगा। उस मशीनरी को इंस्टॉल या इरेक्ट करवाने के लिए सीमेंट कंक्रीट का एक फाउंडेशन मैंने तैयार करवाया और उसके लिए मैंने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पे काम करवाया, सीमेंट वगैरह लेबर वगैरह सब उस कॉन्ट्रैक्टर का ही था, उसने फाउंडेशन तैयार कर दिया। इस वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की सर्विस का मुझे क्रेडिट मिलेगा या नहीं मिलेगा? मैं कैपिटल गुड्स मशीनरी का तो क्रेडिट दे रहा हूं, लेकिन मशीनरी के संबंध में जो इंस्टॉलेशन के लिए मैंने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की सर्विस ली उसका क्रेडिट ना मिले, ये तो गजब हो जाएगा साहब। तो इसलिए कहा कि अगर गुड़ दे दिया है, मशीनरी तक का क्रेडिट दे दिया, तो उससे कनेक्टेड जो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की सर्विस ली है उसका क्रेडिट क्यों नहीं दे रहे हो? तो अगर गुड़ दे दिया है तो गन्ना भी दे दिया जाएगा। तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के हुए दो एक्सेप्शन, एक अगर ये कैपिटल गुड्स के संबंध में है और दूसरा जैसे को तैसा के संबंध में है तो, तो क्रेडिट मिल जाएगा, अदरवाइज आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। याद रखना सिर्फ दो चीजों के संबंध में एक्सेप्शन है वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का, एक कैपिटल गुड्स और दूसरा हो गया आपका यहां पर जैसे को तैसा के संबंध में। What about building material और कंस्ट्रक्शन? अगर मैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की सर्विस को खोल देता हूं तो इसमें दो एलिमेंट निकलते हैं, एक बिल्डिंग मटेरियल, सीमेंट, सरिया एटसेट्रा ये सब निकलता है और दूसरा इसमें लेबर कंपोनेंट यानी कंस्ट्रक्शन सर्विस निकल के आती है। तो जो ट्रीटमेंट बेसिकली वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट को दिया गया वैसा ही ट्रीटमेंट यहां पर भी दिया गया है। कहने का मतलब यह है कि नॉर्मली बिल्डिंग मटेरियल और कंस्ट्रक्शन सर्विस का क्रेडिट अवेलेबल नहीं होता है। मेरा अपना ऑफिस है, ऑफिस में कमरा मुझे एक्स्ट्रा बनवाना था, उसके लिए बिल्डिंग मटेरियल लेकर आया, सीमेंट सरिया, क्रेडिट नहीं मिलेगा। कंस्ट्रक्शन की सर्विस लिए मुझे क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन एक्सेप्शन है इसके दो, दो एक्सेप्शंस में जैसे को तैसा। अगर मान लीजिए यहां पर एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है, मेरी आउटवर्ड सप्लाई कंस्ट्रक्शन की है और मैं कंस्ट्रक्शन की सर्विस ले रहा हूं तो मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। दूसरा, मेरा बिल्डिंग मटेरियल का व्यापार है, बिल्डिंग मटेरियल आउटवर्ड सप्लाई, अगर मैं बिल्डिंग मटेरियल खरीद रहा हूं तो मुझे इसका क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा, जैसे को तैसा वाले केस में क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। दूसरी बात, कैपिटल गुड्स के संबंध में एक मशीनरी लेकर आता हूं, मशीनरी का तो क्रेडिट मुझे मिल जाता है, मशीनरी को इंस्टॉल या इरेक्ट कराने के लिए सीमेंट सरिया लेकर आया, कंस्ट्रक्शन की सर्विस लेकर आया, इन सबका भी मुझे क्रेडिट मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? गुड़ का तो क्रेडिट दे दिया, मशीनरी का तो क्रेडिट दे दिया, मशीनरी से जुड़ी हुई चीजों को क्रेडिट नहीं दोगे? देना चाहिए। गुड़ दे दिया है तो गन्ना भी दे देंगे, दिल दे दिया है जहां तुम्हें देंगे, मना नहीं करेंगे, ऐसे करके बोल दिया जाता है। तो गुड़ दे दिया है तो गन्ना भी दे दिया जाएगा, मशीनरी का क्रेडिट दे दिया है तो मशीनरी से जुड़ी हुई कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग मेटल्स का भी क्रेडिट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। I got 70 marks, that's great Piyush, you are genius. <clears throat> Sir, उसके बाद आगे निकल के आती हैं बातें यहां पर मालिक कॉम्पोजिशन डीलर की। ये वो लोग होते हैं जो कसम खाते हैं कि ना खाएंगे ना खाने देंगे, ना तो हम क्रेडिट बुक करेंगे और ना ही हमारे डॉक्यूमेंट के दम पर सामने वाला व्यक्ति क्रेडिट बुक कर पाएगा। अर्थात composite dealer is not entitled to book the credit in books of account. और आगे वो अपने कस्टमर को देता है Bill of supply rather than invoice, उसके अंदर वो जीएसटी चार्ज करने का अधिकारी नहीं होता, तो इनका जो रेसिपिएंट होगा उसको भी क्रेडिट अवेलेबल नहीं करवाया जाता है, ना खाते हैं, ना खाएँगे, ना खाने देंगे। आगे बात करते हैं नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन की। ये विदेशी बंजारे होते हैं जो टेम्परेरी इंडिया में व्यापार करने के लिए आते हैं। तो जब ये गुड्स लेकर आते हैं तो इन्हें कस्टम्स पर आईजीएसटी का पेमेंट करना होता है, बस आईजीएसटी का एक क्रेडिट मिलेगा इनको, बाकी कोई और क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। हालाँकि इस तरह का प्रतिबंध अपने देसी बंजारों के ऊपर नहीं है, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन के ऊपर इस तरह का प्रतिबंध नहीं होता है। आगे कुछ मिसलेनियस बात की जाती है कि अगर हम कोई इनवर्ड सप्लाई लेकर आते हैं और उसे पर्सनल कंजम्पशन में इस्तेमाल कर लेते हैं, चोरी चकारी हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, मतलब बिजनेस पर्पस के लिए अल्टीमेटली इस्तेमाल नहीं हो पाया, मुझे उसका भी क्रेडिट यहां पर अवेलेबल नहीं करवाया जाएगा। या फ्री सैंपल की बात करते हैं, ध्यान रखना फ्री सैंपल में दो बातें होती हैं। नंबर एक, अगर आप फ्री सैंपल का मतलब एफओसी डिस्ट्रीब्यूशन आप कर रहे होते हो, आपने यहां पर क्रेडिट अवेलेबल नहीं कराया, आपने आईटीसी बुक नहीं किया है, तो क्या आउटवर्ड साइड पर यह आपकी सप्लाई बनेगी? The answer is no. Outward supply, supply chapter में एक चीज देखते हैं, permanent transfer of business asset, जिसके संबंध में आईटीसी ले रखा हो, तो ये आपका एफओसी हुआ है, परमानेंट ट्रांसफर हुआ, लेकिन आपने आईटीसी नहीं लिया था, तो ये आपका सप्लाई नहीं बनेगा और ना ही आपकी आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी बनेगी। तो सैंपल जो बांट रहे हो उस पर क्रेडिट नहीं लिया है तो no ITC and no output GST. But अगर आप क्रेडिट लेकर बैठे हैं तो वैसे वाले मामले के अंदर क्या करवाया जाएगा, फिर आपने यहां पर एफओसी से सप्लाई किया है, फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूशन आपने यहां पे करवाया है, तो permanent transfer of business asset आपका ये हो जाएगा, जिसके संबंध में आईटीसी ले चुके हो तो आपका ये सप्लाई बन जाएगा और आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी भी आपकी आ जाएगी। तो अगर आप क्रेडिट लेते हो तो आउटपुट जीएसटी भरना पड़ेगा, नहीं लेते तो आउटपुट जीएसटी भी आपको नहीं भरना पड़ेगा। चॉइस आपकी, जो ठीक लगे वो आप यहां पर कर सकते हैं। यह है आपके सेक्शन नंबर 17 5 और सेक्शन 17 6 करके यहां पर कंप्लीट हो जाते हैं। उसके बाद हमारी बात आती है कॉमन यूसेज को लेकर। मालिक आप आराम से तसल्ली से चीजों को देखिएगा। आगे जो पढ़ाने जा रहा हूं सीए सीए इंटरमीडिएट में भी आता है, पर मुझे लगता है कि शायद क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा उनसे, बट फिर भी सिलेबस का हिस्सा है तो करना तो उनको भी है। सारी बातें आराम से और तसल्ली से देखना, मैं आराम से करवाऊंगा। मैं कुछ समय के लिए भूल रहा हूं कि यह रिवीजन वीडियो है, मैं आराम से करवा रहा हूं क्योंकि इसमें अक्सर क्वेरीज आ जाती हैं। ठीक है, तो मैं यहां बैठ जाता हूं, बैठ के तसल्ली से सारी बातें करके चलेंगे। सेक्शन 17 का बैलेंस पार्ट, ठीक है जी। रेडी और नॉट बोलो पहले, are you ready? Yes और no? Yes sir, we are ready.
सेक्शन 17 सबसेक्शन 1 ये कहता है बिजनेस एंड नॉन बिजनेस, आप जो भी इनवर्ड सप्लाई लेकर आ रहे हो, अगर आप उसे बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हो तो आपको पूरा का पूरा क्रेडिट मिल जाएगा, और अगर आप उसे बिजनेस पर्पस के लिए बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते हो तो आपको बिल्कुल भी क्रेडिट नहीं मिलेगा। और अगर आप उसे कुछ बिजनेस पर्पस के लिए और कुछ अदरवाइज पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हो तो आपको क्रेडिट प्रोपोर्शनेट हिसाब से ही दिया जाएगा। उसमें हम प्रपोर्शन ही करके चलेंगे, आपको पूरा क्रेडिट यहां पर नहीं दिया जाएगा। उसकी डिटेल व्याख्या अभी हम कुछ देर में अपनी करके चलेंगे, ठीक है। यस सर। तो एक्सक्लूसिवली बिजनेस यूज में आपको पूरा का पूरा आईटीसी मिल जाएगा। एक्सक्लूसिवली नॉन बिजनेस पर्पस कुछ नहीं मिलने वाला। कॉमन यूसेज है तो प्रोपोर्शनेट करके चलेंगे। Is it okay? Yes sir, common sense की बात है। आगे है एग्जेम्प्टेड और नॉन एग्जेम्प्टेड की बात है। ये भी कॉमन सेंस की बात है कि आप जो भी इनवर्ड सप्लाई लेकर आ रहे हो, अगर आप उसे एग्जेम्प्टेड में लगा रहे हो, आपको एक धेले का आईटीसी नहीं मिलने वाला। और अगर आप उसे नॉन एग्जेम्प्टेड में लगा रहे हो, नॉन एग्जेम्प्टेड में दो चीज आ जाती है यहां पर, एक टैक्सेबल और दूसरा जीरो रेटेड सप्लाई, यानी कि जो एक्सपोर्ट वाली सप्लाई है। तो नॉन एग्जेम्प्टेड में लगा रही हो तो आपको पूरा का पूरा आईटीसी मिलेगा, लेकिन अगर आप उसका कॉमन यूसेज कर रहे हो, मिक्स यूसेज कर रहे हो, तो फिर आपके लिए प्रपोर्शन जैसी बातें करी जाएंगी। प्रपोर्शन कैसे होगा वो आगे आपको सिखाया जा रहा है, ठीक है। यस सर। कॉमन यूसेज में हम बात करके चलेंगे। यह है आपका कॉमन यूसेज अगर करते हैं तो क्या किया जाएगा। यहां पर ये दो पेज का मेरा पूरा एनालिसिस है, जिसमें रूल नंबर 42 और रूल नंबर 43 यहां पर कंप्लीटली आपके आ जाते हैं। मैंने देखा कि एग्जाम टाइम में अक्सर इन दो पेजेस पर क्वेरीज आपकी पूछी जाती हैं, तो आप बड़े ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा। अगर हम बात करते हैं इनपुट और इनपुट सर्विसेज की तो क्या होगा, अगर हम बात करते हैं कैपिटल गुड्स की तो क्या होगा। पहले यहां आ जाइए, इनपुट और इनपुट सर्विसेज। अच्छा, दोनों के बीच में अंतर क्या है? यहां पर कॉमन यूसेज में अगर मैं इनपुट लेकर आता हूं 100 किलोग्राम और उसे कॉमन यूज में लगाता हूं, तो प्रैक्टिकल ध्यान सुनना, तो मैं इसे क्वांटिफाई कर सकता हूं, क्वांटिफाई कर सकता हूं कि इतना तो मेरा लग गया भैया से 40 किलोग्राम एग्जेम्प्टेड में गया, बाकी 60 किलोग्राम नॉन एग्जेम्प्टेड में चला गया, तो मैं इसे क्वांटिफाई कर सकता हूं। लेकिन अगर मैं कैपिटल गुड्स लेकर आता हूं, एक मशीनरी लेकर आता हूं और इसको मैं कॉमन यूसेज में लगाता हूं, तो क्या मैं इसे क्वांटिफाई कर सकता हूं? कर तो सकता हूं, लेकिन क्वांटिटी के रेशियो में नहीं।
बल्कि इसके लाइफ के रेशियो में कहीं ना कहीं मैं इसे प्रोपोर्शनेट करके चलूंगा। तो इनपुट इनपुट सर्विस के संबंध में क्वांटिटी वाइज प्रोपोर्शन करेंगे और कैपिटल गुड्स के संबंध में लाइफ वाइज प्रोपोर्शनेट करके चलेंगे। कैपिटल गुड्स की जो डीम्ड लाइफ रखी गई है वो है 5 बरस की, यानी कि 60 महीने की रखी गई है एंटायर जीएसटी लॉ के अंदर, राइट? यस सर। तो जब आप इनपुट या इनपुट सर्विस के कॉमन यूसेज की बात करते हैं तो आपका पहला कदम क्या है? आप मंथली कैलकुलेशन करेंगे, हर महीने कैलकुलेशन आपको करनी है। आपका जो भी इनवॉइस में जीएसटी लिखा था, आप 100 किलोग्राम मटेरियल लेकर आए हैं, भले ही आप अपने यहां, बाबू मेरे एक एक शब्द को ध्यान से सुनना यार प्लीज, भले ही आप अपने यहां उसे कुछ एग्जेम्प्टेड में कुछ नॉन एग्जेम्प्टेड में लगाएंगे, लेकिन वो बाद की चीज है। पहले जितना आपके इनवॉइस में जीएसटी अमाउंट लिखा हुआ था आप पूरा क्रेडिट बुक कर लीजिए। क्यों बुक कर लें? क्योंकि सरकार को पोर्टल पर मैच भी करवाना है कि उस बंदे ने जितना जीएसटी भरा क्या आपने उतना ही क्रेडिट लिया है कि नहीं लिया है। तो वहां से उसका जीएसटीआर 1 गया था, आपका यहां जीएसटीआर 2A में रिफ्लेक्ट हुआ होगा और आप अपना ई क्रेडिट लेजर के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल उतना ही अमाउंट यानी कि पूरा का पूरा क्रेडिट बुक कर लीजिए। फिर अपने यहां आर एन डी कर लो कि आप कितने के हकदार हो और कितने के हकदार नहीं हो। जितने के हकदार हो उतना रहने दो, जितने हकदार नहीं हो उतना रिवर्सल डालो। तो यहां पर बोले गए कि आप इसमें पूरा का पूरा, मान लीजिए आपका 18,000 का बनता था पूरा जो क्रेडिट बनता था, उसमें से आप जो जितने के लिए इनएलिजिबल हो उतना आप यहां से रिवर्स कर दीजिए। हर महीने एवरी मंथ आपको रिवर्सल करना होगा। तो मान लीजिए आपने लेट सपोज 8,000 रुपए का जो क्रेडिट था वो आपका इनएलिजिबल था, तो आपने उसको यहां से घटा दिया और नेट रह जाता है आपके पास में 10,000 रुपीज ओनली। सर डायरेक्ट ही 10,000 बुक क्यों नहीं किया? अगर मैं डायरेक्ट ही 10,000 बुक करता तो मिसमैचिंग होती, वो 18,000 दिखा रहा है, आप 10,000 ले रहे हो, तो मैचिंग में दिक्कत आती सरकार को। सरकार कहती है पहले जितना उसने पे किया तो पहले पूरा बुक कर, फिर उसे वहां से अपना हटा दे, ये हमें पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। अब सवाल ये उठता है कि ये जो इनएलिजिबल वाला पोर्शन है इसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है? तो इसके हमारे पास दो तरीके हैं। एक है एक्चुअल बेसिस पर, अगर आपको वाकई में पता है कि मेरा कितना तो गया एग्जेम्प्टेड में, कितना नॉन एग्जेम्प्टेड में, है ना, फिर तो बहुत अच्छी बात है, एक्चुअल बेसिस पे काम करके चलिए। तो जितना आपका गया है एग्जेम्प्टेड में उतने तक जो आपका क्रेडिट बनता है उतना तक आप यहां से रिवर्स कर दीजिए एक्चुअल बेसिस पर। लेकिन जनरली ये पता नहीं लग पाता, बड़ी फैक्ट्री लेवल पे काम चल रहा भाई साहब, माल आया कुछ यहां गया कुछ वहां गया, तो पता नहीं चल पाता। इवन पता लगता भी तो एट द एंड जाके पता लगता है कहां पर कितना कंज्यूम हुआ, वो आपका डे टू डे बेसिस पे नहीं पता लग पाता कहां कितना गया है। तो उसके लिए एक फिक्स्ड फॉर्मूला दिया गया है कि काम करना कि आप यहां पर ना जो आपका लाइक नॉन बिजनेस दो है आपके इनएलिजिबल के कारण, एक एग्जेम्प्टेड में इस्तेमाल होना और दूसरा नॉन बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल होना। तो आपका जो भी नॉन बिजनेस पर्पस के लिए, जो भी आपका नॉन बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल हो रहा है उसके लिए फिक्स्ड फॉर्मूला दिया गया है कि जो भी आपका सीसी, सीसी का मतलब कॉमन क्रेडिट है, ध्यान रखना, सीसी का मतलब कॉमन क्रेडिट, जो भी आपका कॉमन क्रेडिट है उसका 5% हम मान लेंगे। अगर आपका बिजनेस और नॉन बिजनेस दोनों में इस्तेमाल होता है तो हम, और आपको एक्चुअल बेस पे पता नहीं है, तो हम ये मान लेंगे कि कॉमन क्रेडिट का 5% आपका नॉन बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल हुआ है, ऐसा यहां पर मान लिया जाएगा। Is it okay? Yes sir. और इसमें से एग्जेम्प्टेड के लिए कितना निकला उसको हम टर्नओवर के रेशियो में प्रपोर्शनेट कर देंगे, उसको हम टर्नओवर के रेशियो में प्रपोर्शनेट कर देंगे। टर्नओवर का रेशियो कैसे निकालेंगे भाई? जो आपका एग्जेम्प्टेड का टर्नओवर था divide by your total turnover. Turnover calculation आगे सिखा रखिए, टर्नओवर कैसे निकालते हैं आप चिंता मत करना। तो जो भी आपका एग्जेम्प्टेड का टर्नओवर है वो डिवाइड बाय टोटल टर्नओवर और कॉमन क्रेडिट को इस तरह से हम निकाल देंगे। तो इससे हमारे पास में चर्बी निकल आएगी, फैट निकल आएगा, इनएलिजिबल पोर्शन निकल आएगा नॉन बिजनेस पर्पस का भी और हमारे एग्जेम्प्टेड में जितना लगा उसका भी। और इस टोटल को हम यहां से माइनस कर देते हैं, घटा देते हैं, तो हमारे पास में नेट आईटीसी यहां पर बचा रह जाता है। पहले बताओ यहां तक कोई दिक्कत? या तो एक्चुअल बेस पे काम कर लो और एक्चुअल का डेटा नहीं है तो ये फिक्स्ड जो फॉर्मूलेज आपको दे रखे हैं, एक टर्नओवर रेशियो दे रखा है और एक नॉन बिजनेस पर्पस के लिए 5% दे रखा है, यहां इस तरह से फैट निकल आएगा, इस फैट को रिड्यूस कर दीजिए, बाकी जो बचेगा वो आपके पास में रह जाएगा, ऐसे करके। राइट सर। अब बात करते हैं एनुअल कैलकुलेशन की। तो ये जो प्रोसेस थी आप हर महीने हर महीने करते जा रहे थे, अब पूरा साल बीत गया। साल बीत जाने पर आप जानते हैं कुछ डेबिट नोट क्रेडिट नोट भी आते जाते रहते हैं, है ना। तो ऐसा हो सकता है कि कुछ एक डेबिट नोट क्रेडिट नोट या किसी और कारणों के चलते हुए हो सकता है कि आपका जो रिवर्सिबल अमाउंट है वो, वैसे आपने रिवर्स कितना किया होगा सर, अगर हम इसी क्वेश्चन के मुताबिक बात करके चलें तो मान लीजिए सेम डेटा रिपीट होता है आपका हर महीने, तो कॉमन क्रेडिट 18,000 के मुताबिक हो गया आपका 2,16,000 रुपए का, ठीक है ना। और आपका जो इनएलिजिबल क्रेडिट हुआ पूरे साल भर का, अगर यही डेटा रिपीट होता है तो 96,000 रुपए का आपका कॉमन क्रेडिट यहां पर बनता है। लेकिन at the end of the year पता लगा कुछ डेबिट क्रेडिट नोट का कुछ चक्कर पड़ा और पता लगा कि नहीं भैया ये तो आपका 1 लाख या 90,000 होना चाहिए था, आपने रिवर्स कर दिया 96,000, लेकिन रिवर्स करना चाहिए था आपको मात्र 90,000, यानी कि आपने 6,000 एक्स्ट्रा रिवर्स कर दिया है। कोई बात नहीं, एक्स्ट्रा रिवर्स कर दिया तो आप उसे री अवेल कर लीजिए, 6,000 का क्रेडिट रीबुक आप अपनी किताबों के अंदर कर सकते हैं। दूसरी बात, कि आपने छियानवे हजार रुपए रिवर्स कर चुके हो, लेकिन आपको करना चाहिए था एक लाख रिवर्स, यानी कि चार हजार रुपए का आपने शॉर्ट रिवर्सल किया है। तो कोई बात नहीं, चार हजार रुपए का रिवर्सल अब कर दीजिए या चार हजार रुपए के बराबर का एक अमाउंट आप सरकार को पे कर दीजिए। और इसके लिए जो तारीख है वो अगले साल की तीस सितंबर यहां पर आपकी रखी गई है। अगले साल की तीस सितंबर तक जो भी आपको कुछ प्लस माइनस करना है उसके अंदर जो आप ऑलरेडी कर चुके हो, पूरे साल का एनुअलाइज डेटा लिया और आपका ये निकल के आया था छियानवे हजार रिवर्स किया था, हो सकता है ये ज्यादा रिवर्सल कर दिया हो, हो सकता है कम रिवर्सल कर दिया हो, तो जो भी प्लस माइनस करना है, एडजस्टमेंट करनी है, आप उसे तीस सितंबर तक निपटा दीजिएगा और बात खत्म यहां पर हो जाएगी मालिक। तो यह है आपका यहां पर आकर इनपुट और इनपुट सर्विस के संबंध में, और प्रेम से बोलेंगे राधे राधे राधे। अब हम बढ़ते हैं कैपिटल गुड्स की तरफ। कैपिटल गुड्स के अंदर वो क्या बोलता है सुनिए जरा हमारी बात को। सबसे पहले वही आप कैपिटल गुड्स लेकर आते हैं तो जो भी इनवॉइस के अंदर जीएसटी का अमाउंट लिखा हुआ था आप उस अमाउंट को अपनी किताबों में पूरा का पूरा बुक कर लीजिए, क्योंकि सरकार चाहती पहले मैचिंग तो हो, जितना जीएसटी उसने भरा है उतने तक का क्रेडिट अपनी किताबों में ले लो, और जो तुमने यहां पर गुल खिलाए हैं अपने यहां लाकर इस कैपिटल गुड्स को, उसके हिसाब से आप अपने यहां आर एन डी कर लीजिएगा। तो पहले मैंने पूरा क्रेडिट यहां पर बुक कर लिया और उसके बाद जो भी मेरा इनएलिजिबल अमाउंट था उसको मैं रिवर्स करूंगा। रिवर्सल को हम ऐसे बोल सकते हैं पे एन अमाउंट, या उतने तक का अमाउंट मैं अपने जो मेरा लेजर होता है ई लायबिलिटी लेजर, उसके अंदर भी मैं इसको ऐड कर सकता हूं, क्योंकि मेरे पोर्टल पर अलग-अलग लेजर होते हैं। तो जो ई क्रेडिट लेजर है उसमें मेरी एसेट है और ई लायबिलिटी रजिस्टर के अंदर मेरी लायबिलिटी होती है। तो या तो मैं अपनी एसेट को कम कर लूं या लायबिलिटी को बढ़ा दूं, बात तो एक ही होती ना मालिक। तो लायबिलिटी बढ़ाने से थोड़ा सा ट्रैक पता लग जाता है कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। क्रेडिट को नहीं छेड़ रहे, उसके इक्विवेलेंट हम लायबिलिटी वहां पर क्रिएट कर देते हैं। तो आप इसे अपने दिमाग में रिवर्सल ही मान के चलें, हालांकि यहां पर आउटपुट लायबिलिटी में ऐड होता है, बट दिमाग में रिवर्सल रख के चलें, चीज समझ में अच्छे से आपको आ जाएगी। तो पहले आप पूरा बुक कर लीजिए और जितने के लिए आप इनएलिजिबल हैं, आप योग्य नहीं है, उतना तक आप रिवर्सल यहां पर कर देंगे वैसे करके। लेकिन रिवर्सल का अमाउंट कैसे निकालें? इनपुट में तो क्वांटिटी रेशियो में हमने क्वांटिफाई कर दिया उसे, लेकिन कैपिटल गुड्स में क्वांटिटी वाइज तोड़ नहीं सकते उसको, तो क्या किया जाएगा? मान लीजिए आपका अठारह हजार रुपए का जीएसटी लग के आया था बिल के अंदर, deemed life of the capital goods साठ महीने की है, तो सबसे पहले आप इस पूरे के पूरे क्रेडिट को over the period of sixty month spread कर दीजिए, हर महीने पर निकाल दीजिए कितना कितना आता है। तो हर महीने के हिसाब से जो क्रेडिट बनेगा आपका तीन सौ रुपए, तीन सौ रुपए, बिकॉज मैं अट्ठारह हजार में साठ से डिवाइड करूंगा तो ये मेरा तीन सौ रुपए आता है। ये है मेरा कॉमन क्रेडिट, हर महीने का मेरा तीन सौ रुपए, तीन सौ रुपए, तीन सौ रुपए, तीन सौ रुपए है।
तो आपने पूरा का पूरा क्रेडिट बुक कर लिया। अब इस तीन सौ रुपए के कॉमन क्रेडिट में से आपको हर महीने चर्बी निकालनी है, आपको हर महीने चर्बी निकालनी होगी। चर्बी कैसे निकालेंगे? प्रपोर्शन के आधार पर। वही आपका जितना भी उस पर्टिकुलर मंथ का, उस मान लो जनवरी महीने की बात कर रहा हूं, तो जनवरी मंथ का जो भी आपका एग्जेम्प्टेड टर्नओवर है डिवाइड बाय टोटल टर्नओवर, ऐसे करके आप उसका यहां पर निकाल लेंगे। जैसे मान लीजिए मेरा एग्जेम्प्टेड टर्नओवर सपोज थर्टी लाख का था किसी पर्टिकुलर मंथ का और टोटल टर्नओवर मेरा सत्तर लाख रुपए का था, तो मैं यहां से निकाल लूंगा और ये मेरा निकल के आ रहा है एक सौ अट्ठाईस रुपए सत्तावन पैसे। अगर यही टर्नओवर मेरा साठ महीने तक लगातार चलता है, मैं मान के चलो अगर यही टर्नओवर रहता है, मेरा बदलाव नहीं होता है, तो मैं क्या करूंगा, अठारह हजार का क्रेडिट डे वन पर मैंने पूरा बुक कर लिया और साठ महीने तक हर महीने इतना अमाउंट मैं अपनी आउटपुट लायबिलिटी में ऐड करता चला जाऊंगा। ऐसे करके यहां पर बात हो जाएगी। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कुल मिलाकर मेरी आउटपुट लायबिलिटी में कितना अमाउंट ऐड हो जाएगा? फाइनली मैं करके देखता हूं, यहां पर आएगा एक सौ अट्ठाईस रुपए सत्तावन पैसे हर महीने। अगर मैं एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस सत्तावन इंटू करते हैं इसमें हम साठ की, तो लगभग सात हजार सात सौ चौदह रुपए मेरे आउटपुट लायबिलिटी में ऐड हो जाएंगे, या ये कहिए कि मेरा आईटीसी का रिवर्सल हो जाएगा। अठारह हजार पूरा बुक किया था और इतना उसमें से रिवर्सल हो जाएगा, लेकिन ये ओवर द पीरियड होगा, over the life of the capital asset यहां पे करवाया जाएगा। इज इट ओके मालिक? पहले बताइए यहां तक कोई दिक्कत आपको? बस अंतर इतना कि कैपिटल गुड्स में लाइफ के आधार पर बात करेंगे और इनपुट और इनपुट सर्विस में क्वांटिटी के आधार पर हम लोग बात करके चलेंगे। पहले मुझे बताइए ये ओके है तो मैं आगे बढ़ता हूं, प्लीज माय डियर, ये ओके है तो मैं आगे बढ़ता हूं। कुछ नहीं करना यार, पूरा का पूरा क्रेडिट बुक कर लीजिए, हर महीने पर एलोकेट कर दो आप उसे और उसमें से निकाल लो कितना फैट कितनी चर्बी निकलती है, प्रपोर्शन कर लो टर्नओवर के रेशियो में और हर महीने उतना ऐड करते चले जाओ, बात खत्म। इतनी सी बात होती है बस, ठीक है ना? यस सर, ओके सर जी, कोनो दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है। यस ठीक है मालिक, आगे बढ़ते हैं साहब। आगे आता है आपका स्पेशल केस नंबर वन। इसमें आती है क्वेरीज जो स्पेशल केस आपके सामने आ रहे हैं। क्या होगा अगर ऐसा हो तो कि शुरू में यूज किया हुआ गया आपने कैपिटल गुड्स को एक्सक्लूसिवली फॉर एग्जेम्प्टेड पर्पस। आज मैं कैपिटल गुड्स लेकर आता हूं और आज सीन ये है मेरे बिजनेस के अंदर कि I will use the capital goods exclusively for exempted purpose. तो क्या आज मेरी हिम्मत होगी कि मैं आज उसका क्रेडिट बुक कर लूं? जब मुझे साफ दिख रहा है कि I will use it for exempted purpose, तो आज मैं कोई क्रेडिट बुक नहीं करूंगा।
लेकिन कुछ समय बाद क्या हुआ कि मैंने एक नया प्रोडक्ट अपनी फैक्ट्री में और ऐड कर दिया और अब उस कैपिटल गुड्स का इस्तेमाल कॉमन पर्पस के लिए किया जाएगा, कुछ टैक्सेबल के लिए किया जाएगा और कुछ एग्जेम्प्टेड के लिए किया जाएगा। यानी कि मैं लाइक, uh, कुछ मेरा अब जो क्रेडिट है वो एलिजिबल बनेगा और कुछ मेरा क्रेडिट इनएलिजिबल बनेगा कॉमन क्रेडिट के लिए। तो एक बात बताओ, इस डेट से पहले मैंने जितना भी इस्तेमाल किया, क्या उस पीरियड का मैं क्रेडिट लेने का अधिकारी हूँ? The answer is no, big no, क्योंकि वहाँ पर एग्जेम्प्टेड था। आगे चलकर अगर मान लीजिए मैं यहाँ एग्जेम्प्टेड में लगा रहा हूँ तो उसका क्या क्रेडिट ले पाऊँगा? The answer is no. और अगर जो नॉन एग्जेम्प्टेड में लगा रहा हूँ उसका क्रेडिट ले पाऊँगा? The answer is yes. तो ध्यान दीजिए, दो जगह कांटे लगे हुए हैं, ना तो इस पीरियड का मुझे क्रेडिट मिलेगा और दूसरे पीरियड में जहाँ कॉमन यूसेज है वहाँ पर जितना तक मैंने एग्जेम्प्टेड में लगाया है उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। अब इसको हैंडल कैसे किया गया? अब यहाँ पर आकर जब मुझे पता लगा कि अब ये कॉमन यूसेज में आ गया है, क्योंकि पीरियड वन में जब मैं खरीद कर लाया था तो उस समय तो मुझे क्रेडिट बुक करने का अधिकार ही नहीं था, लेकिन जब यहाँ पर अधिकार मिला कि भैया आप क्रेडिट ले सकते हो, तो first of all I will take hundred percent credit. जितना इनवॉइस के अंदर लिखा हुआ था पहले मैं पूरा का पूरा वो क्रेडिट बुक करूँगा। पूरा काहे बुक कर रहे हो सर जी? सुनो, आप कह रहे होगे सर इतना बुक करो ना जितना यहाँ पर था, क्योंकि इस पीरियड का तो मिलेगा ही नहीं, तो जितना आपका रिमेनिंग था वो बुक करो ना। नहीं नहीं, रिमेनिंग नहीं, पहले पूरा बुक करूँगा, क्योंकि गवर्नमेंट उसको मैच कराना चाहती कि जितना जीएसटी उसने भरा था कि वाकई में उतना क्रेडिट तुम्हारे यहाँ पर बनता है कि नहीं। पहले पूरा बुक कर लो, फिर जितने के लिए तुम इनएलिजिबल हो उतना वहाँ से हटा दो, बात खत्म। पहले पूरा बुक करो, उसके बाद अपने तुमने यहाँ क्या किया उसे हटाइए। हमने कहा पूरा बुक कर लिया, इसमें से इनएलिजिबल निकालो। अब इस पूरे पीरियड के लिए तुम्हें बिल्कुल भी एलिजिबल था ही नहीं, तो इसके लिए उन्होंने एक फॉर्मूला बना कर दिया कि आप एक काम करो, फाइव परसेंट पर क्वार्टर के हिसाब से बात कर लो यहाँ पर आकर। अब मान लीजिए पीरियड वन के अंदर मेरे छह क्वार्टर थे, मान लीजिए पीरियड वन के अंदर छह क्वार्टर थे, तो छह क्वार्टर का हो गया थर्टी परसेंट, तो अठारह हजार मेरा टोटल बनता था, तो अठारह हजार का थर्टी परसेंट हो गया पाँच हजार चार सौ। तो इतना तक का तो मैं बिल्कुल भी हकदार हूँ ही नहीं, इसको तो बिल्कुल डिनाई मार दीजिए। अठारह हजार का क्रेडिट मेरा ई क्रेडिट लेजर में चला जाएगा और चौवन सौ रुपए की मेरी ई लायबिलिटी रजिस्टर में इस डेट पर मैं पहुँचा दूँगा। यानी कि अठारह हजार रुपए की मेरी ये चला गया भाई साहब ई क्रेडिट लेजर के अंदर, और इसी डेट पर मेरा पाँच हजार चार सौ चला जाएगा ई लायबिलिटी रजिस्टर के अंदर। प्रैक्टिकली मुझे जो बेनिफिट दिखा वो अठारह हजार माइनस पाँच हजार चार सौ, यानी लगभग बारह हजार छह सौ का मुझे बेनिफिट यहाँ पर हुआ, क्योंकि मेरी अठारह हजार की एसेट बढ़ी और पाँच हजार चार सौ की मेरी लायबिलिटी क्रिएट हुई, तो मेरा नेट गेन बेसिकली बारह हजार छह सौ रुपए का यहाँ पर रहा है, राइट। अच्छा, उसके बाद अब आता है आपका ये वाले पीरियड का कैसे निकाल के चलोगे, ये वाले पीरियड का कैसे निकालोगे। तो इस वाले पीरियड का निकालने के लिए उन्होंने कहा कि पहले आप इस क्रेडिट को ना पीरियड पे एलोकेट करो। अब मेरे पास दो चॉइस हैं कि पहली चॉइस तो यह है कि मैं इसका होल क्रेडिट लूं और होल पीरियड लूं, होल क्रेडिट और होल पीरियड तो मंथली निकलेगा। मंथली कॉमन क्रेडिट मुझे निकालना है, मंथली कॉमन क्रेडिट निकालना है तो या तो whole credit divide by whole period या फिर balance credit divide by balance period, ये करके चलूं। तो आपके मन में सवाल ये आ रहा होगा कि सर ऐसा करना चाहिए हमें, क्योंकि 18,000 का लिया था, 5,400 का सीन खत्म हो गया, बचता है 12,600, तो मैं 12,600 को एलोकेट करना चाहिए मंथली। 12,600 को एलोकेट करोगे तो आपको बैलेंस लाइफ रखनी पड़ेगी। लॉ मेकर ने ऐसा नहीं किया, उसने क्या किया, काम करो पूरा क्रेडिट ले लो और पूरी लाइफ पर एलोकेट कर दो, मतलब सिर्फ आपको इससे रहेगा, मतलब सिर्फ इस वाले से रहेगा। तो उन्होंने क्या किया कि अठारह हजार, अठारह हजार डिवाइडेड बाई पूरे पीरियड पे 18,000 को एलोकेट कर दिया और हर महीने निकल के आएगा 300, 300, 300, 300। तो यहां तक जो 300, 300, इससे मुझे कोई मतलब नहीं है, इसके बाद जो आ रहा है इससे मुझे मतलब है कि मेरा मंथली कॉमन क्रेडिट हर महीने का 300 रुपए निकल कर आ रहा है और इस 300 रुपए के हर महीने के कॉमन क्रेडिट को मैं अपना टर्नओवर के रेशियो में निकाल लूंगा और इसमें से मेरा जितना भी इनएलिजिबल है उसको मैं हटा दूंगा। तो मैंने पूरा का पूरा यहां पर पूरे पीरियड पर होल क्रेडिट को होल लाइफ में एलोकेट कर दिया। अब ये मेरा पीरियड 1 था जहां पर मेरे 6 क्वार्टर की बात थी, तो ये तो मेरा इरेलीवेंट हो चुका है बिकॉज इसका तो मैं ट्रीटमेंट दे चुका, 5400 का ऑलरेडी मैं अपनी आउटपुट लायबिलिटी में ऐड कर चुका। अब तो फिलहाल मुझे इससे मतलब है, इसमें हर महीने जो मेरा तीन तीन सौ रुपए का आ रहा है इसमें से एलिजिबल और नॉन एलिजिबल ये मुझे यहां पर निकालना होगा। तो नॉन एलिजिबल निकालने के लिए मुझे वही 300 रुपए का मेरा ये बनता है और मान लीजिए महीने का जो टर्नओवर है, एग्जेम्प्टेड का टर्नओवर 30 लाख का था, टोटल टर्नओवर मेरा इतना बनता था, तो ये मैं यहां से डिवाइड करूंगा, वैसे करके मेरी हर महीने की लायबिलिटी यहां पर आएगी। और जो बचे हुए महीने थे मेरे 42 महीने, मान लीजिए अगर यहां पर 18 महीने थे तो जो बचे हुए 42 महीने हैं उनके ऊपर मैं इसको एलोकेट कर दूंगा। तो यानी कुल मिलाकर इस केस में पूरा सीन क्या रहा, 18,000 का क्रेडिट मैंने बुक किया, 5,400 मैंने पहले वाला पीरियड था उसके लिए आउटपुट लायबिलिटी में ऐड कर दिया, और उसके बाद उसके बाद मालिक फिर हमने क्या किया, फिर हमने बैलेंस जहां पर कॉमन यूसेज आई वहां पर एक सौ अट्ठाईस पॉइंट सत्तावन इंटू बयालीस महीना, ये पांच हजार तीन सौ, पांच हजार चार सौ आ गया बेसिकली ये भी, और सेकंड पीरियड के लिए भी 5400 मेरा माइनस हुआ। तो प्रैक्टिकली मेरे पास जो गेन रहा वो कितना रहा, ये आ गया जी अठारह हजार माइनस पांच हजार चार सौ माइनस पांच हजार चार सौ, तो प्रैक्टिकली मेरे पास गेन रहा 7,200 रुपए का। लेकिन कैलकुलेशन कुछ इस कदर की गई, पहले पूरा बुक कर लिया, फिर पीरियड 1 का निकाल दिया जितना उस पूरे पीरियड 1 के लिए एलिजिबल नहीं था, पीरियड 2 में कॉमन यूसेज था तो वहां पर प्रोपोर्शनेट करके इन एलिजिबल के लिए मैंने कैलकुलेशन कर दी है, और ऐसे करके हम अपनी बात यहां पर निपटा देते हैं। मालिक मुझे बताइए बाबू मेरे, बात समझ में आई या नहीं आई, हां या ना? हाँ या ना मालिक? Waiting for your reply please.
बड़ा आसान है यार, मतलब ज्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं इसके ऊपर। प्रैक्टिकल देखो ना कि आप कितने के लिए एलिजिबल हो, कितने के लिए एलिजिबल नहीं हो। जहां एलिजिबल नहीं हो वहां कांटा मारो, जहां एलिजिबल हो वहां राइट का निशान लगा दो, बात खत्म। यस सर, तो ये हो गई हमारी बात यहां पर ऐसे करके मालिक। अब आता है आपके सामने स्पेशल केस नंबर दो यहां पर निकल कर आता है। इसको भी जरा ध्यान से देखो, अगर ऐसा हो तो कैसा होगा कि शुरुआती दौर में वो आपका नॉन एग्जेम्प्टेड था। आज मैं एक कैपिटल गुड्स लेकर आया हूं और आज मेरी आउटवर्ड सप्लाई नॉन एग्जेम्प्टेड है। आज मुझे लगता है कि होल लाइफ नॉन एग्जेम्प्टेड में इस्तेमाल किया जाएगा। तो मुझे बताइए आज मैं मेरी किताबों में क्रेडिट बुक कर लूंगा या नहीं करूंगा? यस और नो। आज मैं क्रेडिट बुक कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा? हां सर, आज आप क्रेडिट बुक कर लोगे। थैंक यू सुमित, कर लेंगे। तो नॉन एग्जेम्प्टेड में था तो मैंने पूरा का पूरा अठारह हजार रुपए क्रेडिट अपनी किताबों में, होल क्रेडिट मैंने आज ही अपनी किताबों में बुक कर लिया है। अब आगे चल के क्या हुआ कि यहां पर एक कट ऑफ डेट आई और यहां से अब ये कॉमन यूसेज में लगना शुरू हो गया। तो मैं इस पीरियड का आईटीसी पूरा पूरा मुझे मिलेगा पीरियड वन का, और पीरियड टू का जो आईटीसी है उसमें से जो मेरा एलिजिबल है एक पीरियड का मिलेगा और दूसरे पीरियड का मुझे नहीं मिलेगा। मतलब उस पीरियड में एक पार्ट का मिलेगा, एक पार्ट का नहीं मिलेगा। तो कट ऑफ डेट पर आकर क्या मुझे पहले आईटीसी बुक करना है? ऐसी की तैसी ई क्रेडिट लेजर में तो ये मेरा पहले ही जा चुका था, यहां पर मुझे कुछ नहीं करना है, यहां पर तो सिर्फ मुझे चर्बी हटानी है। ई क्रेडिट लेजर में ऑलरेडी डे वन पर वो ऑलरेडी जा चुका है, यहां कुछ नहीं करना, यहां ई क्रेडिट लेजर में मुझे ट्रांसफर करने की जरूरत नहीं है। तो फॉर्मूला वही है पुराने वाला कि अठारह हजार का अगर बनता था तो अठारह हजार को आप सबसे पहले ओवर द पीरियड आप उसे एलोकेट कर दीजिए। ध्यान रखना, ओवर द पीरियड एलोकेट करने के लिए always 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 whatever may happen, चाहे नॉर्मल केस हो, स्पेशल केस वन हो, स्पेशल केस टू हो, whole credit divide by whole period. Monthly एक महीने का, किसी भी महीने का कॉमन क्रेडिट निकालना है, चाहे इस महीने का, इस महीने का, इसका, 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 किसी भी महीने का कॉमन क्रेडिट निकालना है, whole credit divide by whole period and whole period sixty month. तो मेरा मंथली कॉमन क्रेडिट निकल आएगा। तो मंथली कॉमन क्रेडिट मेरा तीन सौ रुपए निकलता है, टर्नओवर के रेशियो में निकाल दूंगा, डिवाइड कर दूंगा, एलोकेट कर दूंगा, तो मेरी मंथली लायबिलिटी ये निकल के आ जाएगी। लेकिन ये मेरी मंथली लायबिलिटी कहां से पेबल होगी सर? ये पेबल होगी वहां से जहां से हम कॉमन यूसेज में आए हैं। तो जो भी मेरा बैलेंस पीरियड है, अगर ये पहला पीरियड अट्ठारह महीने का है तो जो मेरा बैलेंस पीरियड होगा बयालीस महीने का, उस पीरियड के लिए मुझे हर महीने एक सौ अट्ठाईस रुपए सत्तावन पैसे ऐड करने पड़ेंगे अपनी आउटपुट लायबिलिटी के अंदर। और आईटीसी शुरू में पूरा का पूरा मैं बुक कर चुका था।
तो आईटीसी 18,000 पहले दिन ही बुक कर चुका था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और एक सौ अट्ठाईस रुपए सत्तावन पैसे मुझे पे करने पड़ेंगे 42 महीने तक, तो यानी कुल मिलाकर 5,400 रुपए मुझे पे करने पड़ेंगे। तो 18,000 ले चुका था, 5,400 का रिवर्सल हो जाएगा, तो प्रैक्टिकली गेन रहा मेरे पास में 12,600 रुपए का। तो ये थे आपके रूल नंबर 42 और 43। ये था कॉमन यूसेज को लेकर ट्रीटमेंट मालिक मेरे। यहां पर टर्नओवर का अलग-अलग मीनिंग दे रखा है। एंटायर जीएसटी के अंदर टर्नओवर का मीनिंग अलग-अलग होता है, आप इसे यहां से देख लीजिएगा कि कहां पर क्या निकल के आता है। एक शानदार सी टेबल मैंने आपको यहां पर बनाकर दी है, ठीक है जी। उसके बाद में आगे बात करते हैं additional option to banking sector. Banking sector को बोल रहे हैं कि भैया आपकी तो बहुत सारी एग्जेम्प्टेड सर्विस होती हैं, बहुत सारी आपकी नॉन एग्जेम्प्टेड सर्विस भी होती हैं, तो आप इतने सारे प्रोपोर्शनेट और ये सब झगड़े में ना पड़ के आप एक काम कर सकते हैं कि if you are using your inward supply in your common usage, तो आप आधा बुक करो आधा छोड़ दो, आधा बुक करो आधा छोड़ दो। अगर 1 लाख रुपए का इनवॉइस था, 18,000 जीएसटी लग के आया था, तो सिर्फ बुक ही 9,000 करके चलो, बाकी छोड़ दो। ये ऑप्शन यहां पर इनको बनाकर दे दिया है। It is an additional option but it is applicable only for banking sectors. एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताने जा रहा हूं यहां पर आकर मालिक, और वो महत्वपूर्ण बात कुछ इस तरह से है। जैसा कि हम जानते हैं एग्जेम्प्टेड जो मेरी सप्लाईज होती हैं उनके संबंध में कॉरस्पॉन्डिंग क्रेडिट मुझे अवेलेबल नहीं होते हैं, लेकिन जो नॉन एग्जेम्प्टेड होती हैं उनका कॉरस्पॉन्डिंग क्रेडिट मुझे मिल जाता है। तो इस आईटीसी चैप्टर के लिए क्या एग्जेम्प्टेड है, क्या नॉन एग्जेम्प्टेड है, तो देखो तीन चीजों को तो हम ऑलरेडी जानते हैं कि एग्जेम्प्टेड सप्लाई में आती हैं। एक, अगर कोई 100% की एग्जम्पशन नोटिफिकेशन है या निल रेटेड है या इवन नॉन टैक्सेबल सप्लाई है, तीन पे तो कोई दिक्कत वाली बात आपको है नहीं, इनको तो आप जानते ही हो। इसके अलावा तीन और ऐसी सप्लाई हैं जिनको एग्जेम्प्टेड माना जाएगा, वो एक्चुअल में एग्जेम्प्टेड है नहीं पर माना जाएगा। क्यों माना जाएगा? क्योंकि हम उनके संबंध में आईटीसी दिलवाना नहीं चाहते हैं। कैसे करके? पहली बोलते हैं आरसीएम की सप्लाई, आप इनको याद रखना, इनके पूरे लॉजिक वगैरह सब मैंने क्लास में दे रखे हैं, इसमें बस आपको याद रख के चलना। एक आरसीएम की सप्लाई, एक सिक्योरिटी ट्रेडिंग और एक हो गई आपकी sale of land and completed building. Sale of land and completed building. वास्तव में तो ये आपकी ना गुड्स होती है, ना सर्विस होती है, ना सप्लाई होती है। ऐसे सिक्योरिटी आपकी जो ट्रेडिंग कर रहे हो, सेल परचेज कर रहे हो, वो वास्तव में कुछ होती नहीं, ना सप्लाई ही नहीं होती, तो भला आप उसे एग्जेम्प्टेड सप्लाई कैसे कह सकते हो? इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि इनके संबंध में हमें क्रेडिट नहीं देना होता है, इनके संबंध में क्रेडिट नहीं देना होता है, इसलिए हम इनको कह रहे हैं एग्जेम्प्टेड सप्लाई, क्योंकि मेरा आईटीसी का नियम सिर्फ इतना बोलता है कि एग्जेम्प्टेड है तो नहीं मिलेगा, अदरवाइज है तो क्रेडिट मिल जाएगा। तो तीन चीजें और बढ़ गई हैं, इनको डीम्ड एग्जेम्प्टेड सप्लाई माना जाएगा। बोलो मेरे साथ कौन कौन सी? एक, अगर आरसीएम की सप्लाई दे रहे हो, नंबर दो सिक्योरिटीज की ट्रेडिंग कर रहे हो, नंबर तीन कंप्लीटेड बिल्डिंग या लैंड की आप यहां पर सेल कर रहे हो, इनको भी एग्जेम्प्टेड सप्लाई माना जाएगा। लेकिन इनका वैल्यूएशन कैसे किया जाएगा टर्नओवर रेशियो निकालने के लिए?
हमारी जो बिल्डिंग है उसको सर्कल रेट पर लेके चलेंगे। सर्कल रेट का मतलब होता है वो वाली वैल्यू जिसके ऊपर हमें अपना स्टैंप ड्यूटी चुकानी होती है। अगर मैं एक प्लॉट खरीदता हूं और उसका मार्केट वैल्यू एक करोड़ रुपए है तो क्या एक करोड़ पे स्टैंप ड्यूटी चुकानी होती है? जी नहीं। इसका एक सर्कल रेट होता है जो गवर्नमेंट के द्वारा फिक्स किया जाता है। हो सकता है कि वो साठ लाख रुपए का सर्कल रेट हो जिसके ऊपर स्टैंप ड्यूटी चुकानी है, तो इसका जो वैल्यूएशन किया जाएगा टर्नओवर पर्पज के लिए तो वो साठ लाख पर यहां पर किया जाएगा। सिक्योरिटी ट्रेडिंग के लिए इसका जो वैल्यूएशन किया जाएगा टर्नओवर पर्पज के लिए वो वन परसेंट पे किया जाएगा। अगर एक करोड़ की सिक्योरिटीज आपने सेल कर दी है तो एक करोड़ का एक परसेंट कितना होता है? एक लाख रुपए, तो उसका वैल्यूएशन एक लाख पर यहां पर किया जाएगा। ऐसे करके बात करी जाती है। इसके अलावा हमारी नॉन एग्जेम्प्टेड सप्लाई कौन कौन सी होती है? नॉर्मली हम जानते हैं कि एक हमारी वो जिस पर हम जीएसटी भर रहे हैं टैक्सेबल वो होती है, और एक हमारी जीरो रेट होती है। नॉर्मली तो यही होता है, लेकिन कुछ और को भी यहां पर शामिल किया गया है नॉन एग्जेम्प्टेड में। ध्यान दीजिए, अगर नॉन एग्जेम्प्टेड है तो हमें आईटीसी अवेलेबल हो जाता है। कुछ जगहों पर सरकार आईटीसी दिलवाना चाहती है, इसलिए उन्होंने इनको जानबूझकर नॉन एग्जेम्प्टेड बोला है। एक तो हो जाता है आपका ओशन फ्रेट। ओशन फ्रेट यानी कि जो गुड्स आपका माल, जो वेसल है एक माल लेकर वो जा रहा है, इसकी सप्लाई एक्सपोर्ट में आपकी काउंट हो जाती है मालिक, तो यह आउटपुट जीएसटी तो इसका होता नहीं है। तो सरकार चाहती कि शिपिंग कंपनी वाले को यहां पर आईटीसी अवेलेबल हो जाए, तो भले ही आउटपुट साइड में जीएसटी ना हो, उसके बावजूद भी सरकार आईटीसी इसको दिलवाना चाहती है ताकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इसकी सस्ते से सस्ती पड़े, इसलिए यहां पर इसको बोला गया है नॉन एग्जेम्प्टेड सर्विस, मतलब इसके संबंध में आईटीसी अवेलेबल करवाया जाएगा। दूसरी एक और बात मान के चलिए कि मैं यहां पर मेरा बिजनेस है और मैं अपनी कोचिंग्स यहां पर प्रोवाइड करा के चलता हूं और कोचिंग्स पर जीएसटी लगता है। चार पैसे अगर मैंने इंटरेस्ट के कमा लिए, ब्याज के कमा लिए, तो क्या आप इसे एग्जेम्प्टेड सर्विस बोलोगे? अगर आप इसे एग्जेम्प्टेड बोलोगे तो ये मेरी ऊपर वाली कोचिंग टैक्सेबल है, ये एग्जेम्प्टेड है, तो मेरा जितना भी कॉमन क्रेडिट है वो सारा का सारा प्रोपोर्शनेट करना पड़ जाएगा और फिर कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं बचेगा जिसे सेक्शन 17 के थ्रू ना गुजरना पड़े। तो इसलिए कहा कि आप इसे इग्नोर कर दोगे, चश्मा निकालो और ऐसे करो और बोलो हमने कुछ नहीं देखा है, हमने कुछ नहीं देखा है। मतलब इंटरेस्ट वैसे तो आपकी एग्जेम्प्टेड है, लेकिन आईटीसी पर्पस के लिए इसे एग्जेम्प्टेड नहीं मानेंगे, इसके करस्पॉन्डिंग भी आपका आईटीसी अलाउड रहेगा, मतलब कि कोई इस वाले केस के अंदर कोई आईटीसी का डिसअलाउ नहीं करवाया जाएगा। तो ये वाली बातें हैं। आगे कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन आंसर मैंने आपको दे रखे हैं, विद सोल्यूशन दे रखे हैं, इन चीजों को और गहराई से समझने के लिए, तो आप इनको यहां से कर सकते हैं। यह था आपका कॉमन क्रेडिट का फंडा मालिक। अब मुझे बताइए बात पकड़ में आई? आइए अब शुरू करते हैं सेक्शन नंबर 18। बेहद आसान सेक्शन है।
और इस सेक्शन के अंदर ये बताया गया है कि ब्लैक एंड व्हाइट लाइफ से रंगीन दुनिया में जाने पर क्या होता है और रंगीन दुनिया से <clears throat> ब्लैक एंड व्हाइट लाइफ में आने पर क्या होता है। तो पहले बात करते हैं यहाँ पर कि पहले जीवन ब्लैक एंड व्हाइट था और यहाँ से रंगीन दुनिया में चले गए। दोनों का मतलब क्या होता है कि ये एक ऐसी सिचुएशन थी, ऐसी अवस्था थी जहाँ पर आपकी जीएसटी लायबिलिटी नहीं बनती थी, अकॉर्डिंगली आपको आईटीसी भी नहीं मिलता था, हर जगह सूनापन छाया हुआ था। अब अचानक से बदलाव आता है, समय बदलता है हर व्यक्ति का, एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो गई जहाँ पर कि जीएसटी भी <clears throat> अब आपका ये लगना शुरू हो गया और करस्पॉन्डिंगली आईटीसी भी मिलने शुरू हो जाएँगे। एक अलग ही फेज यहाँ आपका शुरू हो गया है। तो ऐसे में क्या होगा कि आपने ब्लैक एंड व्हाइट लाइफ के दौरान जो भी परचेज कर रखी होगी, क्या उस पर आईटीसी लिया हुआ होगा? नहीं। जब नहीं ले रखा होगा, लेकिन अब उसका यहाँ पर कुछ स्टॉक बचा हुआ था इस कट ऑफ डेट पर, अब ये स्टॉक यहाँ पर आएगा। तो वो जो स्टॉक इधर साइड में आया है, रंगीन दुनिया में आया है, जो पोटली गाँव से चलकर शहर में आई है, अब इसका क्रेडिट <clears throat> मिल जाएगा या नहीं मिलेगा? तो यहाँ की जो फ्रेश परचेज है उनका भी मिल रहा है, जो स्टॉक जो आया था जिस पर नहीं ले रखा था उसका भी क्रेडिट मिल जाएगा, क्योंकि वो जो स्टॉक यहाँ आया है अब सेल होगा जैसे भी होगा तो उस पर फाइनली आउटपुट जीएसटी जाएगा, तो उसके करस्पॉन्डिंग भी आपको आईटीसी अवेलेबल करवा दिया जाता है। समझ में आ गई बात? यस सर। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ आपके इनपुट को लेकर। तो जो स्टॉक है वो इनपुट के स्टॉक की बात कर रहा हूँ, चाहे वो एज सच पड़ा हुआ हो, चाहे वो डब्ल्यूआईपी की फॉर्म में हो, या फिर वो आपका एक फिनिश्ड गुड्स के अंदर कंटेन्ड रहा हो, तो किसी भी फॉर्म में हो, फॉर्म से फर्क नहीं पड़ता। जो भी बचा कुचा, इस पूरे सेक्शन का एक जो क्रक्स वर्ड है वो है बचा कुचा, तो जो भी बचा कुचा स्टॉक था उसका आईटीसी यहाँ पर आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा। ठीक है, सिचुएशन मैंने क्रिएट की है यहाँ पर आकर एटीन वन ए निकल के आता है। नए रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं, यहाँ ये ब्लैक एंड व्हाइट लाइफ हुआ करती थी, यहाँ पर दुनिया रंगीन हो गई है। क्यों? क्योंकि आपका नया नया रजिस्ट्रेशन हुआ है। इस वाले फेज में आपका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं था और यहाँ पर आकर रजिस्ट्रेशन हो गया है। ये आपकी कट ऑफ डेट यहाँ पर आ जाती है दस नौ दो हजार बीस की। तो यहाँ से जो भी आपका स्टॉक था बचा कुचा 600 किलोग्राम का, तो 600 किलोग्राम के संबंध में आपको आईटीसी मिल जाएगा। आपने यहाँ पर परचेज करी थी, आपको एक ढेले का भी क्रेडिट अवेलेबल नहीं हुआ था, छत्तीस हजार का जीएसटी भरा था 1000 किलोग्राम पे। अब 600 का स्टॉक बच के इस फेज में आ रहा है,
तो आपको प्रोपोर्शनेट आईटीसी यहां पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। ठीक, एटीन वन बी भी ऐसी ही पैटर्न पे काम करता है। यहां तो क्या है कि आपका रजिस्ट्रेशन लॉफुली आपको करवाना पड़ा है। एटीन वन बी में बस इतना फर्क आएगा कि वहां पर जो रजिस्ट्रेशन होगा वो वॉलेंटरली आप अपना करवा के चल रहे हो, बाकी वो अपना सेम है, as it is a same question है, बस रजिस्ट्रेशन वॉलेंट्री करवाया गया है। उसके बाद में एटीन वन सी अपना निकल के आता है। सी बात करता है कॉम्पोजिशन, पहले इस कॉम्पोजिशन में थे तो जीएसटी लायबिलिटी तो बनती थी, बट आपको आईटीसी बुक करने का अधिकार नहीं था कॉम्पोजिशन में। लेकिन अब आप रेगुलर स्कीम के अंदर आ गए हो तो कंपोजिशन से जो भी पोटली लेकर आ रहे होगे उसमें जो भी बचा कुचा आपका किसी भी फॉर्म का इनपुट होगा उसका क्रेडिट आपको यहां पर आकर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। आपने यहां खरीदारी करी थी एक हजार किलोग्राम की, छत्तीस हजार का टैक्स बनता था। छह सौ किलोग्राम का स्टॉक लेकर यहां रेगुलर स्कीम में आए हो तो आपको प्रपोर्शनेट आईटीसी अवेलेबल हो जाएगा। यहां पर आकर एक चीज और आती है कि बचा कुचा जो कैपिटल गुड्स है उसका भी आपको क्रेडिट अवेलेबल हो जाता है। उसके बारे में यहां पर बताते हैं कि मान लीजिए आपने एक कैपिटल गुड्स यहां पर खरीदा था <clears throat> और यहां पर आकर आप कंपोजिशन से नॉर्मल स्कीम यानी रेगुलर स्कीम का हिस्सा बन जाते हैं, तो यहां से यहां तक के बीच में कितने क्वार्टर हो गए सर जी? चार क्वार्टर हो जाते हैं। और हम जानते हैं कि अब एंटायर जीएसटी के अंदर जो डेप्रिसिएशन का रेट एक तरह से लिया जाता है वो फाइव परसेंट पर क्वार्टर और पार्ट देयर ऑफ के हिसाब से लिया जाता है। तो यहां से यहां तक के चार क्वार्टर बन जाते हैं तो बीस परसेंट आपकी कटौती हो जाएगी। टोटल आईटीसी चौदह हजार चार सौ बनता था, बीस परसेंट इस नहीं पूरा बनता था अट्ठारह हजार का, बीस परसेंट इसमें से काट दिया, जो बचा खुचा क्रेडिट था वो है चौदह हजार चार सौ रुपए का, और वो आपका यहां पर आकर आपको आईटीसी अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो कैपिटल गुड्स की जो बची कुची लाइफ है, बची कुची लाइफ से संबंधित जो बचा कुचा क्रेडिट है वो भी आपको यहां पर अवेलेबल करवा दिया जाता है। एटीन वन डी आता है, वो बात करता है पहले एग्जेम्प्टेड में डील करते थे, अभी टैक्सेबल में डील करते हो तो वहां पर क्या होगा, फॉर्मूला वहां पर सेम लगेगा, इनपुट के बारे में वही बचा कुचा प्रोपोर्शनेट का आपको क्रेडिट मिल जाएगा। ऐसे ही कैपिटल गुड्स की बात भी वहां पर करता है, जो बचा कुचा कैपिटल गुड्स की लाइफ है उसका यहां पर क्रेडिट आपको अवेलेबल हो जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात जो ध्यान में रखने वाली है वो ये है, जरा गौर से देख लीजिएगा, eighteen one A B C D, A B के अंदर सिर्फ इनपुट, बचे कुचे इनपुट की बात होती है, सी और डी के अंदर बचे कुचे इनपुट के साथ साथ कैपिटल गुड्स की बात भी की जाती है। कभी-कभी आपको परेशान किया जा सकता है क्वेश्चन बनाकर ए और डी के अंदर, ए और डी में डिफरेंस क्या है। देखिए यहां पर आप अनरजिस्टर्ड थे और रजिस्टर्ड हुए, ठीक, लेकिन यहां पर क्या था, एग्जेम्प्टेड से टैक्सेबल में आया, बट इन दोनों सिचुएशंस में बंदा पहले से रजिस्टर्ड है, बंदा पहले से रजिस्टर्ड है। तो अब एक काम करना, कि जब भी ये क्वेश्चन आपके सामने निकल के आए कि बंदा पहले एग्जेम्प्टेड में डील करता था फिर टैक्सेबल था, तो ये चेक करना केयरफुली कि आप 18(1)(a में फॉल कर रहे हैं या 18(1)(d में फॉल कर रहे हैं। डी में फॉल तब करते हैं जबकि ये दोनों पॉइंट पर पहले भी और अब भी बंदा रजिस्टर्ड था पहले से, लेकिन किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के संबंध में पहले एग्जेम्प्टेड था, अब वो टैक्सेबल हो गया है, तो 18(1)(d लगेगा, अदरवाइज 18(1)(a लगेगा। ए और डी में ऐसा क्या फर्क है? 18(1)(a के अंदर सिर्फ इनपुट की बात करते हैं, जबकि डी में अगर फॉल करोगे तो इनपुट के साथ साथ कैपिटल गुड्स की बात भी आपसे कर ली जाती है। यही है आपका सेक्शन नंबर 18(1। अब बात करते हैं 18(2 की। 18(2 जो है वो सपोर्ट करता है 18(1 को ही। इसमें यह बताया जाता है कि भैया जी जो आप ये क्रेडिट बुक कर रहे हो ना, तो जिस दिन आप क्रेडिट बुक कर रहे हो वहां से एक साल से ज्यादा पुरानी आपकी इनवॉइस नहीं होनी चाहिए, ऐसा यहां पर बताया गया। 1 year from the date of invoice आप अपना ये क्रेडिट यहां पर बुक कर सकते हो। या बात को उल्टा पढ़ें कि अगर मैं आज क्रेडिट बुक करने बैठा हूं तो जिस इनवॉइस के दम पर मैं क्रेडिट बुक कर रहा हूं that invoice should not be older than 1 year, वरना उसे पोर्टल पर भी मैंने दिखा रखा है, वरना वो उसे पकड़ेगा ही नहीं। अगर एक साल से पुराना इनवॉइस है तो इनवॉइस की डेट को वो पकड़ता ही नहीं है पोर्टल। ठीक है, यस सर। प्रोसीजरल <coughs> एस्पेक्ट बता रखा है। अब चूंकि एक आईटीसी आप खुद से क्लेम कर रहे हैं एज ए रेसिपिएंट, तो वहां से वो जीएसटीआर 1 वो जो मैचिंग वगैरह था वो सब तो नहीं हो सकता यहाँ पर आकर, क्योंकि आप तो पहले से रजिस्टर्ड ही नहीं थे या एग्जेम्प्टेड में डील करते थे, तो ये आपको खुद क्लेम करना पड़ता है। इसके लिए आप फॉर्म फाइल करते हैं आईटीसी 01 करके। 30 डेज के अंदर अंदर आपको फाइल करना होगा। 30 डेज कहां से? जहां से आप एलिजिबल हो गए थे, कट ऑफ डेट से 30 डेज के अंदर अंदर एक्सटेंशन भी दिया जा सकता है। आप ये करके चलेंगे <coughs> और अकॉर्डिंगली बात करेंगे। क्लेम अगर आपका 2 लाख से ज्यादा है तो सीए सर्टिफाई करेगा कि जो आप क्लेम कर रहे हो वो सही यहां पे करके चल रहे हो। 18(3 आपका आता है कि जब आप एक चालू बिजनेस को बेच देते हो तो क्या होगा। तो जितनी भी आपकी एसेट हैं, जो भी आपकी लायबिलिटीज हैं, सबकी सब न्यू ओनरशिप पे ट्रांसफर हो जाती हैं। किताबों में तो ट्रांसफर हो जाएगा, लेकिन जो आईटीसी है वो तो आपके रजिस्ट्रेशन से लिंक आपके ई क्रेडिट लेजर में पड़ा हुआ होगा सप्लायर जी, कह रहे हाँ, तो फिर वो सामने वाले के ई क्रेडिट लेजर के अंदर कैसे पहुंचेगा? तो इसके लिए इस बंदे को एक फॉर्म यहां पे भरना पड़ेगा जिसमें बोलेगा कि भाई मेरा इतना बैलेंस पड़ा हुआ है, ये नई वाले रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट पे ट्रांसफर कर दिया जाए। तो मैं फॉर्म भरूंगा, वो उस जब मैं फॉर्म भर दूंगा तो उसके पास सूचना जाएगी कि भाई ऐसे ऐसे करके चिट्ठी आई है, आप बताइए। वो बोलेगा ठीक है ओके। तो जैसे ही वो ओके करेगा तो यहाँ का जो बैलेंस था यहाँ से उठकर दूसरे वाले के ई क्रेडिट लेजर के अंदर वो ट्रांसफर करवा दिया जाएगा, वैसे करके बोला जाता है। ठीक है जी।
वैसे अदरवाइज इन इटसेल्फ जो बिजनेस है, जो चलता बिजनेस आपने बेच दिया है, तो बिजनेस की सेल पर तो जीएसटी आपका लगता भी नहीं है, ये बात भली भांति आप जानते हो। वो एग्जेम्प्ट सप्लाई ऑफ सर्विस में काउंट की जाती है, लेकिन जो क्रेडिट है वो ऐसे करके यहां पर नई ओनरशिप पर ट्रांसफर करवा दिया जाएगा, ऐसा बोलता है आपका एटीन वन सी करके, अब सॉरी एटीन वन थ्री करके, ठीक है। अब बात करते हैं, अ, एटीन वन फोर की। अब मामला थोड़ा उल्टा होने के लिए जा रहा है कि रंगीन दुनिया से अगर हम एक ब्लैक एंड व्हाइट लाइफ की तरफ जा रहे हैं तो क्या होगा। जैसे कोरोना के टाइम पर हुआ था, लोग पोटली ले लेके गांव की तरफ भागे थे, गांव ही याद आए थे ऐसी महामारी के दौरान, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, यानी कि ये रंगीन दुनिया वो है जहां पर कि आप जीएसटी आपको मिल रहा, मतलब देना पड़ रहा था, आईटीसी आप क्लेम कर रहे थे। ब्लैक एंड व्हाइट जमाना वो आ जाता है कि जहां आपकी आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी भी नहीं होती और करस्पॉन्डिंग आपको आईटीसी भी अवेलेबल नहीं होता है। ये सिचुएशन कब बन सकती है? अगर आप रेगुलर स्कीम से कंपोजिशन में जा रहे हैं या फिर आपका प्रोडक्ट पहले से टैक्सेबल था और अब आपका वो एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में फॉल कर रहा है, तो ऐसे हालातों के अंदर ये समस्या यहां पर पैदा हो जाती है। तो यहां तो आपने जो भी अपना क्रेडिट वगैरह था सारा का सारा आप लेकर बैठे हुए थे। अब जो भी बचा कुचा स्टॉक होगा उस स्टॉक को लेकर जब इस फेज में पहुंचोगे तो क्या मुंह दिखाओगे, वहां तो सूखा पड़ा हुआ है। ऐसे मान के चलिए मर्सिडीज को लेकर खेतों में जा रहे हैं, क्या करोगे वहां ले जाकर, किसी काम के नहीं है, नो यूज। ऐसे ही इस आईटीसी का <clears throat> यहां पर क्या इस्तेमाल है, क्योंकि यहां तो कोई आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी है ही नहीं, करोगे क्या ले जाकर, इसलिए इसको यहीं पर जला दिया जाता है। तो बोलते हैं इतना तक आपको एक अमाउंट पे करना पड़ेगा, और अमाउंट पे करना मतलब कि एक लायबिलिटी क्रिएट कर दे। देखिए एक तो होता है आईटीसी को डायरेक्टली रिड्यूस कर देना, और एक होता है उसका तरीका कि एक इक्विवेलेंट लायबिलिटी क्रिएट कर देने जिससे कि वो आपका खत्म हो जाए। तो जितना भी आपका बचा कुचा स्टॉक है उससे कनेक्टेड जो भी आपका आईटीसी बनता है उतना तक अमाउंट आपका आउटपुट लायबिलिटी में ऐड कर दिया जाएगा। इसके बावजूद भी कुछ आईटीसी अगर आपका बच जाता है तो आपका लैप्स कर जाएगा, यानी कि कुल मिलाकर आपका आईटीसी आगे नहीं जाएगा, उसमें आग लगा दी जाएगी, यहीं पर उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। मोटी बात यह है। मर्सिडीज लेकर जा रहे हो तो गांव में बाहर ही छोड़ देना, वहीं आग लगा देना उसमें, क्योंकि वहां खेतों में उसका कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा है। ठीक सर जी, यहां पर हम दोनों की बात करते हैं, इनपुट की भी बात करते हैं और अपने कैपिटल गुड्स की भी बात करते हैं। तो जो भी बचा कुचा इनपुट लेके जा रहे हो या बचा कुचा कैपिटल गुड्स लेके जा रहे हो, उससे रिलेटेड बची कुची लाइफ से संबंधित जो आईटीसी है उसे रिवर्स कीजिए, यानी कि आउटपुट लायबिलिटी में ऐड कीजिए और फिर उस लायबिलिटी का पेमेंट कीजिए बाय यूजिंग आईटीसी। फिर भी कुछ आईटीसी बच जाता है तो वो आपका यहां पर लैप्स करा दिया जाएगा। वो वाली बात आपकी यहां पर दे रखी है। कैसे भला, देखिए एटीन वन फोर के अंदर हमने अपनी परचेजिंग की थी 1000 किलोग्राम की, ठीक है सर, एंड, uh, यहां पर आकर हमारी जो सप्लाई है वो एग्जेम्प्ट अपनी हो जाती है। हमारे पास बचा कुचा था 600 किलोग्राम जो कि अलग अलग फॉर्म में दे रखा था, ठीक है। हम यहाँ पर एंट्री पास करेंगे purchase account debit to output liability. हमने आउटपुट लायबिलिटी यहाँ पर क्रिएट अपनी करवा दी है। तो 600 किलोग्राम के प्रपोर्शनेट कितनी बनेगी जरा बताएंगे आप मुझे? सर 1000 किलोग्राम पे जीएसटी भरा था हमने इतने का, तो 600 किलोग्राम पे सर जी कितना निकल के आएगा? <coughs> 21,600 सर जी निकल के आएगा ये। तो हमारी 21,600 रुपए की लायबिलिटी अपनी यहां पर आकर हम क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। इसका फिर हम पेमेंट भी करके चलेंगे नो डाउट। और पेमेंट कैसे किया जाएगा sir ji? Output liability debit to ITC, ITC नहीं है तो कैश, हालांकि मेरे पास है बैलेंस आईटीसी का, तो 21,600 का आईटीसी मेरा खत्म हो जाता है। उसके बाद में जो मेरे कैपिटल गुड्स होते हैं उनके बारे में बात करते हैं कि जो भी आपका बचा कुचा कैपिटल गुड्स है उसको निकालिए, लेकिन यहां पर कैपिटल गुड्स के लिए बची कुची लाइफ निकालने के लिए मंथली प्रपोर्शन किया जाता है, मंथली प्रपोर्शन। जब गांव से शहर की तरफ जाते हैं तो क्वार्टरली प्रपोर्शन है, और जब शहर से गांव की तरफ आते हैं तो मंथली प्रपोर्शन दिया जा रहा है। खैर, तो यहां पर जो 6 महीने इस्तेमाल कर लिया है तो जो बच-, जितना यूज कर लिया उतना घटा दो, बाकी बचा कुचा है इतने की लायबिलिटी आपकी पे ऑफ करनी पड़ेगी। तो इक्कीस छह सौ ये और सोलह हजार दो सौ ये, टोटल मिलाकर आपको इतनी लायबिलिटी पे ऑफ करनी है। इसको पे करने के बाद भी आपका आईटीसी बच जाता है तो आपका यहां पर लैप्स करवा दिया जाएगा। वेरी सिंपल, ठीक। आगे बढ़ते हैं। 18.5 रिक्वायर्ड नहीं है। 18.6 क्या बोलता है? वादा न तोड़, ये वादा न तोड़, मतलब क्या है? मतलब इसका बिल्कुल साफ ये है कि भाई साहब, बाबूजी, भैया जी, कि अगर आप कोई कैपिटल गुड्स यहां पर लेकर आए हैं, आपने उसका आईटीसी यहां पर क्लेम किया है और फिर आप उसे बीच में ही धोखा दे देते हैं, आप उसे छोड़ देते हैं, आप उसे बेच बाच देते हैं, तो जो बेचने बाचने पर जो भी जीएसटी आएगा, क्योंकि परमानेंट ट्रांसफर किया आपने बिजनेस असेट का, तो एबीसी टेस्ट फुलफिल होता है, तो यहां पर आकर ये आपका मालिक जीएसटी निकल कर आ जाता है। दूसरा, इसको सप्लाई बेसिकली बंद तो गया नो डाउट, लेकिन इधर से भी बात करेंगे कि यार आईटीसी तुमने लिया था और तुमने वादा किया था कि आप इसकी होल लाइफ जो कि डीम की जाती है 5 साल तक इस्तेमाल करके चलोगे, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया है, आपने इसे होल लाइफ इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए प्रपोर्शनेट आईटीसी आपको रिवर्स करना पड़ जाएगा। मान लीजिए प्रपोर्शनेट आईटीसी निकल के आ रहा जो रिवर्सेबल था, 5% पर क्वार्टर के हिसाब से भी निकाल सकते हैं या मंथली भी कर सकते हैं, दोनों ही ऑप्शंस यहां पर आपके दे रखे होते हैं, आपको जो ठीक लगे। ये इक्कीस छह सौ निकल के आता है, तो आईटीसी रिवर्सल कह लो या आउटपुट लायबिलिटी में ऐड करना कह लो, यह आता इक्कीस हजार छह सौ रुपए का, और ये आपका आउटपुट जीएसटी आ रहा था बारह हजार छह सौ रुपए का। इन दोनों में जो भी आपका ज्यादा हो, विच एवर इज हायर, वो आपको फाइनली पे ऑफ करना होता है।
ऐसा किस लिए बोला? क्योंकि मान लीजिए अगर आप इसे ज्यादा में बेच देते, नब्बे हजार में बेच देते, तो हो सकता है इक्कीस हजार छह सौ से अमाउंट ज्यादा निकल के आ जाता। तो ये कह रहे कि यार जहाँ सरकार का ज्यादा फायदा है। अगर आप देखोगे, मोटी बात मैं आपको बताऊँ, अगर बात समझ जाओ तो, कि जो इनकी अगर, अगर आपका ये सेल प्राइस इनकी बुक वैल्यू से ऊपर जा रहा है तो जो ऊपर वाला मार्जिन है सरकार उसको भी जीएसटी के दायरे में लाना चाहती है। क्योंकि अगर बुक वैल्यू के बराबर ही बेचा तो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू बराबर आएगी। बुक वैल्यू से नीचे बेचा है तो ये वैल्यू कम आएगी, तो फिर आपको ये भरना पड़ेगा। और बुक वैल्यू से ऊपर बेचा है अगर आपने तो फिर ये वाली वैल्यू आपकी ज्यादा निकल के आएगी और आपको ये भरना पड़ेगा। तो इनका जो ऑब्जेक्टिव है वो ये कि जितना तक बुक वैल्यू से ऊपर बेच रहे हैं उस वाले मार्जिन के ऊपर भी सरकार को जीएसटी चाहिए होता है, वैसे करके मालिक बोल दिया जाता है। लेकिन एक बात का ध्यान दीजिएगा, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो एक बार प्रोसेस में फॉल कर जाती हैं, प्रोसेस के अंदर चली जाती हैं, तो फिर वो आपकी, अ, <coughs> खत्म होके ही बाहर निकलती हैं। मोल्ड्स, डाइज, जिग्स, फिक्चर, तो अगर मैंने उनको डाल दिया तो उनके लिए ये नहीं कहा जाता कि पाँच साल इनकी लाइफ है। वो बेसिकली बोले तो कैपिटल गुड्स जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में इनपुट टाइप ही चीज होती है। तो वो एक बार अगर आपने डाल दिया प्रोसेस के अंदर तो मान लीजिए पूरा का पूरा खत्म हो गया एक तरीके से वो। तो अगर वो आप यहाँ प्रोसेस में डालते हैं और कुछ समय बाद आप उसको बेच देते हैं तो वहाँ सिर्फ एक ही साइड का फॉर्मूला काम करेगा, ट्रांजैक्शन वैल्यू में आप जीएसटी की मल्टीप्लाई करके आउटपुट जीएसटी निकाल के चलेंगे। ये जो आप आईटीसी रिवर्सल वाला फॉर्मूला यहाँ पे लगा रहे हैं, ये वाला फॉर्मूला इस पर काम नहीं करके चलेगा। किस पर? Refractory bricks, moulds, dies, jigs और फिक्चर्स के संबंध में। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। हाँ बोलो हाँ। हाँ सर जी। अब देखिए ध्यान दीजिए, एक तरफ है 18123 और दूसरी तरफ है 18456। ये है बात करता है black and white to colour, यानी गाँव से शहरों की तरफ। ये बात करता है शहरों से गाँव की तरफ। ओके, यहाँ कट ऑफ पर क्या होता है, जो भी बचा कुचा होता है उसके संबंध में क्रेडिट बुक करते हो। यहाँ क्या करते हो, कट ऑफ डेट पर जो भी बचा कुचा है उसके संबंध में एक आउटपुट लायबिलिटी आपको ऐड करनी होती है, एक प्रकार का लायबिलिटी में एडिशन होता है। यहाँ पर प्रपोर्शन कैसे करते हो, जो इनपुट है उसको क्वांटिटी के आधार पर प्रपोर्शनेट किया जाता है और जो कैपिटल गुड्स है वो 5% पर क्वार्टर और पार्ट there of इसके, पार्ट there of के, पार्ट there of के हिसाब से किया जाता है। इनपुट को यहाँ भी प्रपोर्शन किया जाएगा क्वांटिटी के रेशियो में, और जो कैपिटल गुड्स है 18.4 की बात करोगे तो मंथली प्रपोर्शन है, 18.6 की बात करोगे तो मंथली या क्वार्टरली, जो तुम्हें ठीक लगे करके आ सकते हो। सी इंस्टीट्यूट भी दोनों को वैलिड मानता है और लॉ भी यहाँ दोनों को वैलिड मान के चलता है, तो जो आपको ठीक हो वो आप यहाँ पे करके आ सकते हो। तो ये बातें आपको विशेष ध्यान में रख के चलनी है मेरे कबूतर। इस बार मैंने सेक्शन 18 की जो लैंग्वेज है उसको काफी आसान बनाया है, मतलब एक हैंड रिटन लैंग्वेज यहाँ पर तैयार की हुई है और रूल्स के साथ कॉम्बिनेशन बनाकर फाइनली आपके लिए लैंग्वेज मैंने यहां पर ये लिखी है। ओके सर जी। उसके बाद में मालिक आता है आपका यहां पर साहब सेक्शन नंबर 19, जो कि जॉब वर्कर की आपसे बात करके चलता है। चले? यस सर। तो अगला सेक्शन आता है आपका सेक्शन नंबर 19, जॉब वर्कर के संबंध में है। ये क्या है पूरा कॉन्सेप्ट जॉब वर्कर का, आइए रिकॉल कर लेते हैं। आ जाओ। तो
ये यहाँ पर जॉब वर्कर अपना हो गया जी, और यहाँ कैसे हो गया, यहाँ गया जॉब वर्कर और ये है इसका रॉ मटेरियल सप्लायर। अच्छे से जानते हैं कि जब यहाँ से गुड्स यहाँ के लिए ट्रांसफर किया जाता है तो ये सप्लाई नहीं बनता है, और सप्लाई नहीं बनेगा तो इस पर जीएसटी की बात भी नहीं करी जाएगी, ठीक है। और जब यहाँ से माल काम खत्म होने के बाद लौट के आता है तो ये भी एक सप्लाई नहीं बनता है और इस पर हम लोग जीएसटी की बात नहीं करके चलेंगे, ठीक है। अब चूंकि जाते समय यहाँ पर सप्लाई नहीं बनता, जीएसटी नहीं लगता, लेकिन प्रीमिसेस से तो गुड्स बाहर गया है, तो गवर्नमेंट इस ट्रांजैक्शन को कंट्रोल करना चाहती है। ध्यान दीजिएगा, अगर सरकार को रेवेन्यू नहीं मिल रहा है तो वो वहां पर ट्रांजैक्शन को पक्का पक्का कंट्रोल जरूर करेगी। इसके लिए बोला गया कि आप ना एक फॉर्म पकड़ो आईटीसी जीरो फोर करके, और इसके अंदर आप हमें डिटेल्स दीजिएगा कि आप कितना माल जॉब वर्कर को भेज रहे हैं। तो ये पहले फॉर्म क्वार्टरली फ्रीक्वेंसी पर हुआ करता था, लेटेस्ट अमेंडमेंट के मुताबिक ये अपना कर दिया गया है हाफ ईयर फ्रीक्वेंसी पर या फिर एनुअल फ्रीक्वेंसी पे कर दिया गया है। फर्स्ट हाफ काउंट किया जाता है अप्रैल मई जून, जुलाई अगस्त सितंबर, तो सितंबर पे एंड हो जाएगा और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर तक आपको ये आईटीसी जीरो फोर फॉर्म भरना पड़ेगा इन छह महीनों के लिए। अगला हाफ अकॉर्डिंगली बाद के जो छह महीने हैं उनका बनेगा और उसके लिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक आपको ये आईटीसी जीरो फॉर्म भर के देना होगा। और एनुअल फ्रीक्वेंसी के मुताबिक ऑब्वियस सी बात है, पूरा साल खत्म होने के बाद में जो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल आएगा अगले फाइनेंशियल ईयर का, वहां पर आपको ये देना होता है। अब सवाल ये उठता है कि भाई ये हाफ ईयर किसके लिए है और एनुअल किसके लिए रखवाया गया है। तो हाफ ईयर है बड़े बड़े लोगों के लिए जिनकी ट्रांजैक्शन ज्यादा होती है, जिनका कारोबार पांच करोड़ से ऊपर का जा रहा होता है, तो उनके लिए ये है। और पांच करोड़ तक कारोबार लिमिटेड है तो आप एनुअल फ्रीक्वेंसी पर सरकार को बता सकते हो। बिल्कुल ठीक है जी। यहां पर काम खत्म हो जाता है और काम खत्म होने के बाद अब इस गुड्स की यहां पर वापसी कराई जाती है। ये जो वापसी हो रही होती है इसके लिए समय दिया जाता है एक साल के अंदर अंदर वापस हो जाना चाहिए, या फिर कैपिटल गुड्स है तो तीन साल के अंदर अंदर ही वापस आ जाना चाहिए। दोनों में एक्सटेंशन की गुंजाइश बिल्कुल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एक साल और दो साल का एक्सटेंशन यहां पर दिया जा सकता है। बिल्कुल ठीक है साहब। दूसरी बात यह है कि आ, ये वापस लाके करोगे क्या? ऑब्वियस सी बात है, यहां लाकर या तो हम इसे एक्सपोर्ट करेंगे, है ना, या फिर हम इसके ऊपर अपना जो डोमेस्टिक सेल करेंगे तो जीएसटी भरेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जब आपने रॉ मटेरियल लेकर आए थे, आपका जो आईटीसी था वो इंटैक्ट यहां पर रहेगा, उसमें कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी अगर आप ठीक से काम करते हैं, पूरे पैटर्न के मुताबिक काम करते हैं तो ठीक है। दूसरी बात यह है कि अगर आप अपने गुड्स को हो सकता है यहीं से डायरेक्टली बेच दें, यहां से आप इसे डोमेस्टिक के लिए सप्लाई कर दें या फिर आप इसे एक्सपोर्ट कर दें, तब भी हमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अल्टीमेटली जो हमारा ऑब्जेक्टिव है जीएसटी कलेक्ट करना, जीएसटी यहाँ पर आ जाएगा। एक्सपोर्ट करते तो export the goods not the taxes, तो वहां पर जीएसटी की बात फिर वैसे भी नहीं हो पाती है। Is it okay? Yes sir. तो आप लॉफुली काम करेंगे तो हमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अगर आप एक साल या तीन साल के भीतर ऐसा कुछ नहीं कर पाते हैं, एक्सपोर्ट नहीं कर पाते या फिर आप उसे डोमेस्टिकली सप्लाई करके जीएसटी नहीं भर पाते हैं, या मोटी बात कहूं अगर ये लौट के नहीं आ पाता है एक साल या तीन साल के भीतर भीतर, तो फिर क्या किया जाएगा? तो फिर सरकार समझेगी कि आपने उनको यहां पर बेवकूफ बनाया था और वो इसे जब सप्लाई उस समय तो नहीं माना था, लेकिन अब बैक डेट पर जाकर सप्लाई मान लेंगे और आपको जीएसटी इसके ऊपर भरना पड़ जाएगा, वो भी विद इंटरेस्ट, जो कि बड़ी खतरनाक वाली सिचुएशन हो जाएगी। हालांकि जब गुड्स यहां से जाता है तो अंडर चालान बनकर वो जाता है, तो उस चालान को उस समय के लिए तो चालान था, लेकिन अब अगर ऐसी सिचुएशन आ गई कि आपने लॉ को ब्रेक किया है, वापस लेकर नहीं आए हो विद इन द टाइम, तो फिर आपका ये जो चालान है इसे इनवॉइस के इक्विवेलेंट मान लिया जाएगा, वहीं पर टाइम ऑफ सप्लाई निकलेगा और अकॉर्डिंगली आपको जीएसटी भरना पड़ेगा, वो भी with interest. This is the main concept. अब ये जो एक साल तीन साल की लिमिट है, इसमें क्या है, एक चक्कर और पड़ता है कि मान लीजिए यहां पर आपका सप्लायर था जिसने रॉ मटेरियल आपको सप्लाई किया था। अभी तो हम नॉर्मली बात ये कर रहे हैं कि यहां से माल यहां आया और यहां से यहां गया, तो एक साल तीन साल की लिमिट आपकी यहां से काउंट करी जाती है। लेकिन अगर माल आपने डायरेक्ट यहां पर सप्लाई करवा दिया हो तो, तो ऐसे हालात में एक साल या तीन साल की जो लिमिट है वो आपकी यहां से काउंट की जाएगी जिस दिन की जॉब वर्कर ने अपना गुड्स रिसीव कर लिया था प्रीमिसेस के अंदर। ये वाली बात हो गई। ओके सर जी। जॉब वर्कर जो अपनी एक्टिविटीज यहां पर कर रहा है उसके ऊपर जीएसटी का सीन क्या रहेगा साहब? तो साहब उस पर जीएसटी का सीन ये रहेगा कि अगर ये एग्रीकल्चर के संबंध में फिर तो एग्जम्पशन मिल जाएगी, अदरवाइज ये बंदा रजिस्टर्ड है जॉब वर्कर तो इसको भी अपनी जो एक्टिविटीज करी हैं जॉब वर्कर खुद उसके ऊपर अपना जीएसटी भर देगा, अपनी सर्विस के ऊपर जीएसटी यहां पर भर देगा। जॉब वर्क एक प्रकार की सर्विस होती है, शेड्यूल टू के अंदर ये बताया गया था। ठीक, यस। अब क्या है, अब कुछ और ऑब्लिगेशंस भी होते हैं, जैसे कि रजिस्ट्रेशन को लेकर ऑब्लिगेशन आता है, और दूसरा आता है लाइक आपका <clears throat> यहां पर वेस्ट और स्क्रैप के ऊपर जीएसटी कौन भरेगा, ये ऑब्लिगेशन आता है जी। एंड बुक्स ऑफ अकाउंट कौन मेंटेन करेगा, इसके संबंध में ये आता है निकल के। अगर आपका जॉब वर्कर एक रजिस्टर्ड आदमी है तो रजिस्ट्रेशन तो उसने ले लिया है, वेस्ट एंड स्क्रैप के ऊपर भी वही ड्यूटी भर के चलेगा और बुक्स ऑफ अकाउंट भी वही मेंटेन करके चलेगा। लेकिन अगर आपका जॉब वर्क आदमी एक अनरजिस्टर्ड पर्सन है तो, तो रजिस्ट्रेशन तो वो नहीं ले रहा, तो जो रॉ मटेरियल सप्लायर है, जो प्रिंसिपल आदमी है, वो अपनी आरसी के अंदर जॉब वर्कर के प्रीमिसेस को एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस के रूप में डिक्लेयर करके चलेगा। वेस्ट और स्क्रैप के ऊपर जो आपका रॉ मटेरियल सप्लायर है यही ड्यूटी का पेमेंट करके चलेगा, यानी कि जीएसटी भर के चलेगा, और बुक्स ऑफ अकाउंट भी इस ट्रांजैक्शन के सारे के सारे आपका रॉ मटेरियल सप्लायर ही मेंटेन करके चलेगा। ठीक, यही है आपका जॉब वर्क कंसेप्ट। आइए देख लेते हैं कहीं कुछ छूटा हुआ तो नहीं है।
तो यहाँ पर आकर हम देख रहे हैं कि ये रॉ मटेरियल सप्लायर है, आईटीसी यहाँ पर इसने बुक कर लिया है, यहाँ से इसने रिमूव कर दिया है इनपुट को एज इंटरमीडिएट या एज सच या कैपिटल गुड्स को, ये सप्लाई नहीं बनी है। यहाँ पर आकर प्रोसेस लगाई गई है और अगर ये एग्रीकल्चर के संबंध में नहीं तो प्रोसेस के ऊपर ये खुद अपना जीएसटी यहाँ पे भर के चलेगा। या तो यहाँ से निकाल दीजिए आप एक्सपोर्ट के लिए जीरो रेट कर दो, या टैक्सेबल है तो फिर जीएसटी भर दीजिए, या फिर अपने घर वापस लेकर आएँगे। घर वापसी का समय एक साल और तीन साल का, जिसमें एक्सटेंशन एक साल और दो साल के क्रमशः दिए जा सकते हैं। और ये जो टाइम लिमिट आपकी काउंट की जाएगी उस दिन से जिस, जिस दिन आपका यहाँ से रिमूवल हुआ था, और अगर डायरेक्ट डिस्पैच था तो आपका ये यहाँ जब रिसीव हो जाता है तो वहां से काउंटिंग की जाती है। ये वाली बात आपकी यहाँ पर बता रखी है। जो आपके moulds, dies, jigs and fixtures होते हैं उनके ऊपर एक साल या तीन साल की लिमिट लागू नहीं की जाएगी, क्योंकि ये एक बार प्रोसेस में आ जाते हैं तो फिर उनको पूरा का पूरा कंप्लीट मान लिया जाता है मेरे कबूतर। और वेस्ट एंड स्क्रैप के ऊपर ड्यूटी कौन पे भर के चलेगा, तो अगर जॉब वर्कर रजिस्टर्ड है तो वो भर देगा, जॉब वर्कर रजिस्टर्ड नहीं है तो जो आपका ये क्या बोलते हैं रॉ मटेरियल सप्लायर है, इसको यहां पर जीएसटी का पेमेंट करना पड़ जाएगा। ठीक है, वही वाली बात यहाँ पर लिखी हुई है और रजिस्ट्रेशन संबंधी बात आपके नीचे बता रखी है। इतना सा ही है आपका जॉब वर्कर का कंसेप्ट। तो इसके अंदर आपका सेक्शन नंबर 19 आता है और साथ में सेक्शन नंबर 143 के साथ इसको पढ़ा जाता है। तो ये पूरी पिक्चर निकलकर आपके सामने यहां पर आ जाती है मेरे कबूतर। बस खत्म। नई बात क्या है, बस ये आपको ध्यान में रख के चलनी है यहाँ पर। <clears throat> ये इस बार नया आया है, यहां पर क्वेश्चन बनाया जा सकता है कि अगर ये हाफ ईयरली और एनुअल फ्रीक्वेंसी पर आईटीसी 04 फॉर्म आपको भरना होता है, 5 करोड़ से ऊपर का कारोबार है तो हाफ ईयरली फ्रीक्वेंसी है, और अदरवाइज अगर 5 करोड़ तक लिमिटेड है तो फिर एनुअल फ्रीक्वेंसी पर आपको ये देना होता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, चले राधे, यस सर। तो ये वाली बात कंप्लीट होने के बाद अब हम आते हैं अपने अगले कॉन्सेप्ट की तरफ, जिसका नाम है इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। ढेरों क्वेश्चंस क्वेश्चन बैंक के अंदर मैंने दे रखे हैं, सॉल्व जरूर कीजिएगा। और कॉन्सेप्ट यहां पर बस इतना सा ही होता है कि ये एक तरह से हेड ऑफिस मान सकते हैं आप इसे, आईएसडी है, और ये इसके बच्चे हैं, यहां पर इसकी ब्रांच यूनिट अपनी बनी हुई है ये, ठीक है जी। एक थर्ड पार्टी को अप्रोच किया जाता है, एक सप्लायर ऑफ सर्विस है, मान लीजिए एडवर्टीजमेंट की सर्विस वो देता है, तो इन्होंने ऑर्डर दिया कि भैया आप हमारे बच्चों का ना एडवर्टीजमेंट कीजिएगा, पैसा हम देंगे, कॉन्ट्रैक्ट इसका होता है, बिलिंग इसके नाम पर यहां पर की जाएगी और पेमेंट भी ये इसको यहां पर करके चलेगा। तो इनवॉइसिंग भी हुई और साथ में यहां पर पेमेंट भी आईएसडी के द्वारा इसकी कर दी जाती है। तो नॉर्मल केस के अंदर बिलिंग जो होती है, बिलिंग इसके नाम पर होती है नॉर्मल केस के अंदर, और पेमेंट भी यही करके चलते हैं। लेकिन अब बात क्या हो रही है कि बात ऐसे घूम कर आ रही है, बिलिंग ऐसे घूमी और सर्विस यहां पर दे दी गई है, तो कोई बात नहीं, बिल एक बिल यहां से यहां के लिए घूम जाता है, एक बिल यहां से फिर यहां के लिए घूम दिया जाएगा, क्योंकि जो हेड ऑफिस है, जो आईएसडी है, कॉस्टिंग के प्रिंसिपल्स के मुताबिक भी आप जानते हैं कि वो अपनी कॉस्ट को आगे एलोकेट करके चलेगा कि जिसका जितना शेयर बनता है उस पर एलोकेट कीजिएगा, और कॉस्ट के साथ साथ जो उसका रिलेटेड टैक्स लायबिलिटी है वो भी इसको एलोकेट किया जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। ये तो ऑलवेज डिस्ट्रीब्यूट करेगा ही करेगा, देगा ही देगा। अब ये इनकी कैपेबिलिटी बनती है कि ये उसका क्रेडिट ले पाते हैं या नहीं ले पाते।
क्रेडिट को बुक करने के लिए आपको सेक्शन 16 की 12 कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ता है। अगर फुलफिल कर पा रहे हैं तो ठीक है, ये अपनी किताबों में क्रेडिट ले लेंगे, अदरवाइज नहीं। I repeat, ये तो ऑलवेज डिस्ट्रीब्यूट करेगा ही करेगा। अब इनकी कैपेबिलिटी ये है कि ये कैच कर पाते कि नहीं कर पाते। अगर मैं यहां से ये कैप आपकी तरफ फेंक के मारूं तो मैं तो फेंकूंगा, ऑलवेज फेंकूंगा, लेकिन आप कैच कर पाते कि नहीं कर पाते ये आपकी कैपेबिलिटी के ऊपर निर्भर करके चलता है। दूसरी बात यहां पर ध्यान देने वाली यह है कि ये यहां पर हम सिर्फ सर्विस सेक्टर की बात कर रहे हैं, यहां गुड्स की बात बिल्कुल भी नहीं की जा रही है। सेक्शन 20 रेड विद सेक्शन 21 ये सिर्फ सर्विसेज की बात करता है, गुड्स की बात ये करता ही नहीं है। कितना अमाउंट आगे डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, जितना पीछे से बिल में लग के आया है मैक्स टू मैक्स उतना ही डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, और अदरवाइज जो अमाउंट होगा वो आगे कोई डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जाएगा। इसका इस्तेमाल किया जाता है बेसिकली कन्वर्जन के लिए। यहां पर अगर मान लीजिए कोई किसी प्रकार की दिक्कत आ रही है तो उसको कन्वर्ट भी किया जा सकता है। अगर पीछे से यहां पर I S, I G S T लग के आया है तो आगे आईजीएसटी बढ़ जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर पिछली ट्रांजैक्शन यहां पर अपनी इंट्रास्टेट निकल के आ रही है तो उसमें बदलाव किए जा सकते हैं। यहां पर लग के आया था अपना सीजीएसटी लग के आया था, बोलते हैं state of ISD and the recipient same है। अगर इसका और जिसको बट रहा है उसका स्टेट सेम है फिर तो कोई कलेश वाली बात आपके सामने आएगी ही नहीं। जो जैसे है उसको वैसे बांट दीजिए, सीजीएसटी को सीजीएसटी, एसजीएसटी को एसजीएसटी और यूटीजीएसटी को यूटीजीएसटी के लिए बांट दीजिए। अब हो सकता है कि इसका स्टेट तो सेम पड़ गया हो, ये यूपी में है और ये भी यूपी में है, लेकिन ये यूपी में है और ये दिल्ली में आ जाता है। अगर इस प्रकार से दोनों के स्टेट चेंज हो जाते हैं तो फिर वहां पर क्या करेंगे, वहां पर फिर हम सीजीएसटी है तो आईजीएसटी के रूप में, एसजीएसटी को भी आईजीएसटी के रूप में और यूटीजीएसटी को भी आईजीएसटी के रूप में बांटा जा सकता है, जिससे कि क्रेडिट बुक करने में कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना आए। तो ये यहां पर इसको कन्वर्ट करने की पावर दे दी गई है। अगर मान लीजिए कोई किसी प्रकार का एक्सेस क्रेडिट बुक कर लिया जाता है, <coughs> अगर अनयूजुअली गलत तरीके से बांट दिया गया और इसने एक्सेस क्रेडिट बुक कर लिया, तो जौन सी यूनिट ने ज्यादा क्रेडिट बुक किया है ऑब्वियस सी बात है वो इसे वापस करेगी और विद इंटरेस्ट उसकी लायबिलिटी में ऐड कर दिया जाएगा। कोई किसी प्रकार का डेबिट क्रेडिट नोट पीछे से आता है तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग इंपैक्ट इनमें यहां एलोकेट करवा दिया जाएगा। मतलब बात सिर्फ इतनी सी कि यहां एक बीच में एक बैरियर आ गया है और कुछ नहीं है। अब चीजें डायरेक्ट ना घूमकर इनडायरेक्ट घूम रही हैं, बात इतनी सी ही है। अब यहां पर एक समस्या और आती है कि बंटवारा तो कर देंगे लेकिन किस रेशियो में बंटवारा किया जाएगा, ये बात यहां पर देखने के लिए और आ जाती है। तो उसके लिए बंटवारे के लिए आते कि भैया turnover ratio is the best ratio. मान लीजिए सिचुएशंस आपके सामने ये आ सकती है कि प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में आपकी यूनिट थी ए बी सी डी थी और यहां पर आपकी है सिर्फ ए बी डी, तो आपके पास जो करंट ईयर में है क्योंकि इन्होंने सर्विस ली है इन्हीं के बीच में बंटना है, तो क्या इनका रेशियो पिछले साल में अवेलेबल है? हाँ सर, ए ये रहा, बी ये रहा और डी ये रहा, तो ए बी डी का रेशियो पकड़ेंगे प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर से और यहां पर एलोकेट करवा दिया जाएगा। लेकिन ऐसा हो सकता है कि यहां ए था, बी था, सी था, लेकिन यहां पर डी एक नया और बढ़ जाता है, तो ए बी सी डी ने सर्विस ली है, इनके बीच में बंटना है। तो अब यहां पर आकर प्रॉब्लम यह आ रही है कि ए बी सी डी का प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का कंप्लीट रेशियो अवेलेबल नहीं है, जस्ट because of D नया बढ़ गया है।
तो जब पिछले साल में रेशो अवेलेबल ना हो या फिर वो वहां पर कंप्लीटली अवेलेबल ना हो, तो वैसे हालात के अंदर हम क्वार्टर की तरफ मूव कर जाते हैं कि प्रीसीडिंग क्वार्टर जो होता है उसके टर्नओवर के आधार पर इसका बंटवारा यहां पे करवा दिया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो स्टेप्स हैं आपके वो कुछ इस प्रकार से हैं। सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व करते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है। Find out the amount to be distributed, कितना अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट किया जाना है। तो जितना भाई साहब पीछे से लग के आया है मैक्स टू मैक्स उतना अमाउंट आगे डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, तो पहले वो आइडेंटिफाई कर लीजिए। उसके बाद आप ये देखिए convert form of GST if required, अगर जरूरत है तो उसकी फॉर्म आप चेंज कीजिए। मान लीजिए ये आपका यूपी में है, ये आपका यूपी में है और इस यूनिट को बट रहा है, ये आपका दिल्ली के अंदर आ रहा है और पीछे से सीजीएसटी एसजीएसटी लग के आए हैं, तो आप उसे आईजीएसटी के रूप में तब्दील करके चलेंगे। तो जो भी है आप उसकी फॉर्म पहले सेट कर लीजिए कि आपको किस रूप में आगे बांटना है, फिर उसको आप एक्चुअल में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए और उसके बाद ये चेक करो कि क्या यूनिट उसका आईटीसी लेने के लिए सक्षम है या नहीं है। लास्ट स्टेप पर यह है, अगर सक्षम है तो क्रेडिट बुक कर लेगी, अदरवाइज वो क्रेडिट बुक करके नहीं चलेगी। आईएसडी के बारे में और कुछ जरूरी बात है ये बता दूं मैं आपको, क्योंकि जितना पीछे से लग के आता है उतना ही ये बांटते, इतना ही इनका आईटीसी होता है, इतना ही इनकी आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी होती है, इसलिए आईएसडी को कभी भी कैश में पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं होती है। चूंकि ये एक टैक्स इनवॉइस के अंदर डील कर रहे हैं इसलिए इनका मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है अंडर सेक्शन नंबर 24 और इनकी रिटर्न भी फाइल कराई जाती है और जीएसटीआर 6 के अंदर रिटर्न इनकी फाइल कराई जाती है और इनका काम सिर्फ एक ही है, आईटीसी को डिस्ट्रीब्यूट करने का। ठीक है साहब, यस सर, और कोई दिक्कत वाली बात सर जी नहीं है। यहां पर प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, आइए करके देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। यहां पर मेरे कबूतर बात ऐसी कर रखी है कि देखिए ये इस प्रकार से बिल बन के आया था, यूनिट वाइज बिल बन के आए थे। थर्ड पार्टी ने जो आईएसडी को बिल दिया वो कुछ ऐसे दिया। फिर तो टर्नओवर रेशियो लगाने की आपको जरूरत है ही नहीं, जिसका जितना बनता है आप उसे डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। इसने जिसका जितना जीएसटी बनता था और कॉस्ट के साथ वो आगे फेंक दिया, अपनी तरफ से एक इनवॉइस जनरेट कर दिया। अब ये जो फेंका गया है इसे यूनिट अपनी किताबों के अंदर बुक कर पाते हैं, तो यहां कोई और कॉन्ट्रेरी बात नहीं दे रखी है, तो मैंने प्रेज्यूम कर लिया है कि all the conditions of section number 16 has been completed. तो इस प्रकार से यहां पर बात कर लेते हैं। मान लीजिए अब यूनिट डी जो है आपकी वो एग्जेम्प्टेड सप्लाई में डील कर रही है, सेम क्वेश्चन है, तो वो तो डिस्ट्रीब्यूट करेगा ही करेगा, सबको करके चलेगा, कॉस्ट भी करेगा और उसका जीएसटी भी एलोकेट करवाया जाएगा। लेकिन अब चूंकि डी जो थी वो एग्जेम्प्टेड में डील कर रही है, तो सेक्शन 16 के मुताबिक वो यहां पर एलिजिबल नहीं रह जाती, तो बाकी सब तो अपना क्रेडिट बुक कर लेंगे, लेकिन डी अपना क्रेडिट यहां पर बुक नहीं कर पाएगी। ऐसे करके आगे बात करते हैं, कंबाइंड सप्लाई है and services availed by A B C D है। चारों ने सर्विस यहां पर ली है, लेकिन जो सप्लाई थी वो कंबाइंड थी और पिछले साल का जो टर्नओवर रेशियो है वो two two three two four two five का रेशियो यहां पर दे रखा है। तो कोई बात नहीं, हमारा ये जो जीएसटी है इवन कॉस्ट को भी हम इसी रेशियो के अंदर एलोकेट करके चलेंगे और एक अस्सी का जो जीएसटी है उस रेशियो में एलोकेट करेंगे तो आपका ये निकल के आता है। तो हमने तो यहां पर सबको एलोकेट करके चलेंगे, लेकिन अब यूनिट को देखना है कि क्या वो इसको बुक कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। चूंकि कुछ कॉन्ट्ररी नहीं दे रखा है इस क्वेश्चन के अंदर, तो इसलिए मैं प्रेज्यूम कर लेता हूं कि सेक्शन 16 की तमाम कंडीशंस को ये पूरा करते हैं और इसके चलते हुए मेरे कबूतर, ये अपनी किताबों में यहां पर क्रेडिट बुक कर पाएंगे। अब मान लीजिए यूनिट ए जो है अपनी, वो यूनिट ए सप्लाई करती है, एग्जेम्प्टेड सर्विस में डील करती है, तो पीछे से तो सारा का सारा बांटा जाएगा, उसमें तो दिक्कत वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन चूंकि ये कैपेबल नहीं है, ये यहां पर एक तरह से बेकार हो गई है, तो सेक्शन 16 की कंडीशन को कंप्लाई नहीं कर पा रही, तो इसलिए इसको आईटीसी नहीं मिलेगा, बाकी अपना आईटीसी प्रॉपर तरीके से बुक कर पाएंगे। आगे क्वेश्चन दे रखा है कि what if service availed by C and D, चार थी ए बी सी डी, लेकिन सर्विस जो ली है वो सी और डी ने ही यहां पर सर्विस ली है, तो ऑब्वियस सी बात है जो पूरा का पूरा एक अस्सी का अमाउंट था वो सी और डी के अंदर बांट दिया जाएगा, और सी और डी का जो रेशियो निकल के आता है वो यहां से आएगा अपना वही चालीस पचास, यानी कि फोर इस टू फाइव का रेशियो है। तो जिसने सर्विस ली है साडा हक एथिरक, अगर डायरेक्ट बिलिंग की जाती तब भी तो यही होता ना, अभी इनडायरेक्ट बिलिंग हो रही तब भी यही अपना करवाया जाएगा, क्योंकि कॉस्ट और टैक्स उसी को तो एलोकेट किया जाएगा जिसने उसको आ, सर्विस को लिया है। यस सर। एंड उसके बाद अगर मान लीजिए एवरी मंथ कॉमन सर्विस है अपनी एक लाख अस्सी हजार का जिसपे जीएसटी बनता है, तो हर महीने एक अस्सी एक अस्सी एक अस्सी की बात यहां पर आकर हो जाती है। अब ये तो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है, लेकिन अब यहां पर आकर प्रॉब्लम ये निकल के आती है कि इसका बंटवारा कैसे किया जाएगा। तो चूंकि यहां पर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर के बारे में कुछ बता रखा है या नहीं बता रखा है सर, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का जो सीन था वो ब्लैंक यहां पर पड़ा हुआ था, वैसी वाली कोई भी बात यहां पर अवेलेबल नहीं है। अगर अवेलेबल नहीं है तो हम क्या करके चलेंगे, तो हम क्वार्टर बना लेंगे। क्वार्टर का मतलब फिक्स्ड तीन महीने का पीरियड होता है। पहला क्वार्टर ये बन गया, दूसरा क्वार्टर ये बन गया, तीसरा क्वार्टर ये बन गया, चौथा क्वार्टर ये बन गया। तो इस क्वार्टर में जो भी बंटवारे होंगे, क्योंकि हर महीने बंटवारा होगा, महीने बंटवारा तो हर महीने होगा ना, तो इस महीने का बंटवारा, इस महीने का बंटवारा, इस महीने का बंटवारा, तो यहां पर जो रेशियो बन रहा था उस रेशियो में के आधार पर एवरी मंथ जनवरी फरवरी मार्च में बंटवारा करवा दिया जाएगा। जब यहां पर बंटवारा होगा तो उसके लिए क्या करके चलेंगे, तो उसके लिए पिछला जो क्वार्टर है उसका जो टर्नओवर रेशियो बन रहा होगा उसके आधार पर इनमें बंटवारा करवा दिया जाएगा। ऐसे यहां पर बात करके चलेंगे कि यहां पर जो बंटवारा आपका होना है उसके लिए ये वाला क्वार्टर इस्तेमाल किया जाएगा और यहां यहां पर एवरी मंथ बंटवारे करवा दिए जाएंगे एक लाख अस्सी हजार रुपए के। सर इसका क्या करोगे, तो यहां तो पिछला क्वार्टर भी नहीं है, कोई बात नहीं, तो यहां पर पहले क्वार्टर के लिए आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती है और इसके लिए क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताऊं, भगवान झूठ ना बुलाए कि आपको पहले क्वार्टर का वेट करना पड़ेगा, जब इसका रेशियो आ जाएगा तभी आप इसको बांट सकते हैं। लेकिन ये प्रॉब्लम सिर्फ वन टाइम है, हालांकि इसके पीछे कोई किसी प्रकार की अलग बात भी सरकार ने नहीं दे रखी है। एक क्वेश्चन और आता है, common service taken by A B C D है और यहां पर कॉमन बिलिंग भी की जा रही है, ऐसे करके की जा रही है, और प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो रेशियो था वो आपका ये वाला दे रखा था, कोई दिक्कत नहीं है। तो डिस्ट्रीब्यूशन बाय हेड ऑफिस जो अपना है, जितना जितना जिसका है वो यहां पर किया जाएगा, लेकिन क्रेडिट कौन बुक कर पाएगा, जो एग्जेम्प्टेड में डील करते हैं या जो रजिस्टर्ड नहीं है। मिलेगा तो उनको भी, डिस्ट्रीब्यूशन तो उनको भी होगा, एलोकेशन तो उनको भी होगा, कॉस्ट तो उनको भी बटेगी, टैक्स तो उनको भी बटेगा, लेकिन वो अपनी किताबों में क्रेडिट यहां पर नहीं ले पाएंगे क्योंकि वो सेक्शन 16 की कंडीशंस को कंप्लाई नहीं करके चलते हैं। बस यही है आपका सेक्शन नंबर 20 और सेक्शन नंबर 21 के अंदर आईएसडी का कॉन्सेप्ट, साडा हक एथेरक। और जो टर्नओवर रेशियो यहां पे निकाला जाएगा, टर्नओवर में जितने भी आपके टैक्सेस बनते हैं उन सभी को यहां पर एक्सक्लूड किया जाता है।
टर्नओवर रेशियो निकालते समय चाहे नए हों या पुराने हों, सभी प्रकार के टैक्सेस को एक्सक्लूड यहां पर किया जाता है मेरे बच्चा। तो बेहद आसान है, लेकिन क्वेश्चन इसमें से भर भर के आपके पूछे जाते हैं। ठीक, तो आज की हमारे इस चैप्टर की जो कथा थी वो यहां पर आकर समाप्त हो जाती है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। चलें राधे, यस सर।